हम लोग बात कर रहे थे लूसेंट सामान्य ज्ञान के बारे में, और आप लोगों ने देखा होगा हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास कवर कर चुके हैं। और फिर से आप लोगों को बता देते हैं, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की, गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं जिसमें आपके सामान्य अध्ययन और आप देखिए कि gk जीएस से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आप लोगों के लिए सभी क्लासें बहुत ही महत्वपूर्ण है। लूसेंट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ तक आप देखिए कि जब भी सिविल सर्विस का आप लोग पेपर देने जाते होंगे तो रिवीजन से पहले आप लोग स्टेट PCS और सिविल सर्विस में भी लूसेंट को पढ़कर जाते हैं, आप समझ रहे हैं। और आप देखिए वैसे आपके वनडे एग्जाम होते हैं उनमें तो अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और आप सभी के पास इतना टाइम भी नहीं होता है कि आप लोग gk जीएस को विस्तार से पढ़ सकें। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको विस्तार से पढ़ना है तो आप लोग NCERT पढ़ सकते हैं कक्षा छठवीं से लेकर बारहवीं तक की। और ये केवल आप देखिए कि परीक्षा के उद्देश्य से ही सामान्य ज्ञान को, लूसेंट को पढ़ते हैं। तो चलिए आप लोग इसमें आज की क्लास में आप लोग देखेंगे मध्यकालीन भारत को, और मध्यकालीन भारत में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे उन्हें एक बार आप लोग देख लीजिएगा। इसमें हम लोग मध्यकालीन भारत में सबसे पहले पढ़ेंगे आपका भारत पर अरबों का आक्रमण देखेंगे। हम लोग क्या देखेंगे? भारत पर अरबों का आक्रमण देखेंगे। फिर हम लोग महमूद गजनी के बारे में जानेंगे, मोहम्मद गौरी के बारे में जानेंगे, सल्तनत काल के बारे में जानेंगे, विजयनगर साम्राज्य के बारे में जानेंगे, बहमनी राज्य के बारे में जानेंगे, फिर स्वतंत्र प्रांतीय राज्यों को देखेंगे, सूफी आंदोलन को देखेंगे, भक्ति आंदोलन को देखेंगे, और मुगल साम्राज्य, मुगल शासन व्यवस्था और मराठों का उत्कर्ष, इन सभी टॉपिक को हम लोग, इन सभी चैप्टर को हम लोग इस क्लास में कवर करेंगे। और आपको परेशान नहीं होना है। लास्ट में क्या करेंगे कि आपके सभी क्लासों को जोड़कर आपका इतिहास एक में कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों को ज़्यादा टेंशन भी नहीं लेनी है। तो मध्यकालीन भारत में हम लोग सबसे पहले क्या पढ़ते हैं? भारत पर अरबों का आक्रमण देखते हैं। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों ने भारत पर पहला सफल आक्रमण किया था। कब? अरबों ने सिंध पर 712 ईस्वी में विजय पाई थी। तो याद रखिए सबसे पहले अरबों ने किसके नेतृत्व में? मोहम्मद बिन कासिम के, ठीक है। और ये बात है अरबों ने सिंध पर 712 ईस्वी में विजय प्राप्त की थी, 712 एडी में। अरब आक्रमण के समय सिंध पर दाहिर का शासन था। आपसे ये क्वेश्चन पूछ ले कि जब अरब अरब आक्रमण हुआ उस समय सिंध पर किसका शासन था, कौन राजा था? तो याद रखिए दाहिर था। यहाँ भारत पर अरब अरब वासियों के आक्रमण का मुख्य उद्देश्य धन दौलत लूटना और इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना है। यानी कि कहने का मतलब है कि आपसे देखिए क्वेश्चन स्टेट PCS या सिविल सर्विस में अगर पूछ ले कि भारत पर अरब वासियों का आक्रमण के मुख्य उद्देश्य क्या था, धन दौलत इकट्ठा करना, या फिर इस्लाम धर्म का प्रसार करना या और कुछ? तो याद रखिए दोनों थे उनके, धन दौलत लूटना और इस्लाम धर्म का प्रचार करना। पहले याद रखिए अमेरिका एक तरह से आप देखिए दुनिया भर के देशों की हमारे ऊपर नजरें रहती थी, हम लोग एक तरह से आप कह सकते हैं कि बहुत अमीर हुआ करते थे, लेकिन आपने देखा है कि दुनिया भर ने हमसे लूट कर अपने घर भर लिए और हम लोग कहाँ से कहाँ पहुंच गए। अगर इसमें हम लोग महमूद गजनी को देखें, इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं महमूद गजनी से, तो उन्नीस नौ सौ बत्तीस में अल्पतगीन नामक एक तुर्क सरदार गजनी साम्राज्य की स्थापि-, स्थापना की और जिसकी राजधानी गजनी थी। तो याद रखिए अगर आपसे गजनी साम्राज्य की बात करें तो याद रखिए उन्नीस नौ सौ बत्तीस में, उन्नीस सौ कहाँ आ रहा है, नौ सौ बत्तीस में अलप्तगीन नामक एक तुर्क सरदार था, इसने इस साम्राज्य की स्थापना की थी और इसकी स्थापना के समय राजधानी कहाँ थी? तो याद रखिए गजनी में थी। अलप्तगीन की मृत्यु के बाद आप देखेंगे कुछ समय तक गजनी में ब्रीतिगीन ने शासन किया। किसने? ब्रीति, प्रीतिगीन ने, ठीक है। और इसी के शासनकाल में 972 से लेकर 977 में सर्वप्रथम भारत पर आक्रमण किया गया और प्रथम तुर्क आक्रमण के समय पंजाब में शाही वंश का शासक जयपाल शासन कर रहा था। अगर आपसे पूछे कि प्रथम तुर्क आक्रमण के समय पंजाब में कौन शासक कर रहा, शासक था, तो शाही वंश का शासन था और जयपाल इस समय का राजा था। अलप्तगीन का गुलाम और दमाद सुबुक्तगीन 977 में गजनी की गद्दी पर बैठता है और महमूद गजनी सुबुक्तगीन का पुत्र था और जिसका जन्म 1 नवंबर 971 में होता है। महमूद गजनी को आप लोग पढ़ते हैं ना, ये सुबुक्तगीन का पुत्र था, ठीक है। और अपने पिता के काल में महमूद गजनी खुरासान का शासक बना। कहाँ का? खुरासान का शासक बना। और महबूब गज महमूद गजनी 27 वर्ष की अवस्था में आप देखेंगे कि नौ सौ अंठानवे ईस्वी में गद्दी पर बैठता है। और बगदाद का खलीफा अल आदिर बिल्लाल ने महमूद गजनी के पद को मान्यता प्रदान करते हुए इसे यमीन उद दौला और तथा यमीन उल मिल्लाह का उपाधि दी थी। किसे? ये महमूद गजनी को। इन उपाधियों को आप लोग याद रख सकते हैं, किसने दी थी ये भी आप लोग याद रखिएगा। महमूद महमूद गजनी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किया था। ये भी कई बार कई परीक्षाओं में क्वेश्चंस बन जाता है। कितने बार? 17 बार। और महमूद के भारतीय आक्रमण का वास्तविक उद्देश्य धन की प्राप्ति करना था। आप देखिए कि जितने भी हमारे ऊपर शासन करने के लिए आए, उनका अधिकतर अधिक लोगों का उद्देश्य अपने धर्म का प्रचार प्रसार करना और हमें लूटना ही रहा है। समझ रहे हैं आप लोग?
तो इसने सत्रह बार किया और इसका उद्देश्य भी धन प्राप्त करना था। महमूद गजनी एक मूर्ति भंजक आक्रमणकारी था, मूर्तियों को नष्ट किया इस, इसने। महमूद गजनी ने भारत पर प्रथम आक्रमण एक हज़ार ईस्वी में किया था, ये भी याद रखिएगा। पेशा पेशावर के कुछ भागों पर अधिकार करके वह अपने देश लौट गया था। महमूद गजनी ने एक हज़ार एक ईस्वी में ईस्वी में शाही राजा जयपाल के विरुद्ध आक्रमण किया था और इसने इसमें जयपाल की पराजय हुई थी। कब की बात है? एक हज़ार एक ईस्वी की। महमूद गजनी का एक सौ आठ, माफ करिए, एक हज़ार आठ ईस्वी में एडी में नगरकोट के विरुद्ध हमले की को मूर्तिवाद के विरुद्ध पहली महत्वपूर्ण जीत बताई जाती है महमूद गजनी की। महमूद गजनी ने थानेसर के चक्र स्वामीन की कांस निर्मित आदमकद प्रतिमा को गजनी भेजकर रंगभूमि में रखवा दिया था, नीचे धरती के नीचे। फिर आप देखेंगे कि महमूद गजनी, गजनी का सबसे चर्चित आक्रमण रहा है दस सौ चौबीस, दस सौ पच्चीस ईस्वी में, जो सोमनाथ मंदिर सौराष्ट्र में हुआ था। ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। इस मंदिर की लूट में उसे करीब बीस लाख दिनार की संपत्ति हाथ लगी थी और सोमनाथ की रक्षा में सहायता करने के कारण अनहिलवाड़, अनहिलवाड़ा के शासक महमूद ने आक्रमण किया था। एक बात और आप समझ सकते हैं, बीस लाख दिनार उस समय बहुत हुआ करते थे, तो आप समझ सकते हैं कि कितनी रही होगी, कितना रहा होगा, समझ रहे हैं। सोमनाथ मंदिर लूट कर ले जाने के क्रम में महमूद पर जाटों ने आक्रमण किया था, कुछ संपत्ति भी लूट ली थी। महमूद गजनी का अंतिम भारतीय आक्रमण होता है भारत पर दस सौ सत्ताईस ईस्वी में जाटों के विरुद्ध हुआ था और महमूद गजनी की मृत्यु हो जाती है दस सौ तीस ईस्वी में। तो ये भी याद रखिएगा कब हो जाती है, दस सौ तीस ईस्वी में, ठीक है। फिर आप देखेंगे सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक था महमूद गजनी। एक क्वेश्चन से भी कई बार पूछ लिया है, कई परीक्षाओं में पूछ लेता है। तो सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? महमूद गजनी। महमूद के सेना में शिवंद राय एवं तिवल तिलक जैसे हिंदू उच्च पदों पर भी आसीन थे। अलवर्णी हो गया, फिरदौसी हो गया, उतफी हो गया, फरूकी हो गया, ये सभी महमूद के गजनी के दरबार में ही रहते थे। फिर आता है आपका गजनी के बाद मोहम्मद गौरी, और गौरी गौर महमूद गजनी के अधीन एक छोटा सा राज्य हुआ करता था और ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी को गौर का शासक बनता है और इसने भारत पर पहला आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर में मुल्तान के विरुद्ध किया था। अगर आपसे पूछे कि मोहम्मद गौरी का पूरा नाम क्या था, तो इसका नाम था शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी। और इसने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था?
1175 में मुल्तान पर। मोहम्मद गौरी का दूसरा आक्रमण होता है 1178 में और ये पाटल गुजरात पर होता है और यहाँ का शासक था भीम द्वितीय ने गौरी को बुरी तरह से परास्त कर दिया था। पहली बार गौरी जब आप देखिए पाटल गुजरात पर हमला करता है, आक्रमण करता है, तो इसका सामना होता है भीम सेकंड से, भीम द्वितीय से, और भीम द्वितीय ने मोहम्मद गौरी को पराजित कर दिया। तो आप समझ सकते हैं कि उस समय के हमारे राजा महाराजा भी शक्तिशाली हुआ करते थे। फिर आप देखेंगे मोहम्मद गौरी भारत के विजित प्रदेशों पर शासन का भार अपने गुलाम सेनापतियों को सौंपते हुए गजनी लौट गया। मोहम्मद गौरी की हत्या 15 मार्च 1206 में हो गई थी। इससे पहले आप देखिए मोहम्मद गौरी द्वारा लड़ा गया प्रमुख युद्धों को, इन्हें भी याद रखिए, इनसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछता है और बहुत बार आप देखिए क्वेश्चन पूछ लिए हैं। तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था 1191 में और ये याद रखिए गौरी और पृथ्वीराज के बीच हुआ था, पृथ्वीराज चौहान के बीच, और इसमें याद रखिए चौहान विजयी हुए थे और मोहम्मद गौरी की हार हुई थी। फिर आप देखिए तराइन का द्वितीय युद्ध होता है, ये ग्यारह सौ बानवे में होता है गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, लेकिन इसमें गौरी विजयी होता है, चौहान पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं। और इसका कारण कहते हैं जयचंद था। आप लोग कहते हैं ना जयचंद, काफी उदाहरण देते रहते हैं। जय चंदावर का युद्ध होता है ग्यारह सौ चौरानवे में, इस ये गौरी और जयचंद के बीच हुआ था, गौरी विजयी हुआ था। और तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान का सेनापति स्कंद था। ये भी आप लोग क्वेश्चंस पूछे तो पूछ ले। वो कहते हैं ना कि आप किसी के लिए गड्ढा खोदेंगे तो आपके लिए भी गड्ढा खुद जाएगा। देखिए पृथ्वीराज चौहान को हराने में कहते हैं कि किसका, जयचंद का एक हाथ था, और आप देखिए बाद में जयचंद खुद हार जाते हैं पृथ्वीराज उससे, किससे, गौरी से, मोहम्मद गौरी से। तो उन्होंने दूसरे को हराने के लिए साजिश रची थी, बाद में खुद हार जाते हैं। फिर आता है आपका सल्तनत काल। क्या सल्तनत काल? इसमें सबसे पहले आप देखिए कि आपका आता है गुलाम वंश। गुलाम वंश, गुलाम वंश की स्थापना 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। वह गौरी का गुलाम था, मोहम्मद गौरी का कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम था। और गुलाम वंश की स्थापना कब की हुई थी? 1206 में। गुलामों को फारसी में बदंग, बंदंगा कहा जाता है तथा इन्हें सैनिक सेना के सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। और यहाँ एक पॉइंट दिया गया, ऐसे देख लीजिए, फिर चलते हैं आगे बढ़ते हैं। मंगोल, मंगोल चीन के उत्तर में गोबी के रेगिस्तान के निवासी थे। वह एक घूमने फिरने वाले अर्ध सभ्य जाति थी और उनका मुख्य पेशा घोड़ों और अन्य पशुओं का पालन करना था। वे बहुत ही गंदे रहते थे और सभी प्रकार का मांस खाते थे। उनमें स्त्री विषयक नैतिकता का सर्वथा अभाव था और यज्ञ भी माँ का सम्मान करते थे। वे विभिन्न कबीलों में बटे थे। उन्हें कबीलों में से एक में ग्यारह सौ तिरसठ में तेमुचिन और चंगेज खां का जन्म हुआ, जिसे महान और श्रापित दोनों पुकारा जाता है। इसका पिता था बेसुगाई बहादुर, तो इसे भी याद रखिएगा। चंगेज खां तो आप लोगों ने काफी सुना होगा ये नाम।
ठीक है, कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना राज्य अभिषेक करवाया 24 जून 1206 में और कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर में बनाई थी। तो याद रखिए कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी, गुलाम वंश की। कुतुबुद्दीन की कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही डाली थी। कुतुब मीनार जो आप लोग देखते हैं ना, इसी की बात कर रहे हैं। दिल्ली का कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद और अजमेर का ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण ऐबक ने ही करवाया था, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसे? जो दिल्ली का कुव्वत कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद देखते हैं ना, और ढाई दिन का जो झोपड़ा देखते हैं अजमेर में, इन दोनों का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श यानी कि लाखों का दान देने वाला कहा जाता है। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा, पूछ लेगा आपसे किस शासक को लाख लाख बख्श कहा जाता है, लाखों का then दे, दान देने वाला, तो कुतुबुद्दीन ऐबक को। कुतुबुद्दीन ऐबक के समय कुतुबुद्दीन के समय में कुतुब मीनार की केवल पहली मंजिल बन सकी थी और इल्तुतमिश ने इसे 225 फीट ऊंची चार मंजिल का बना दिया था। तो याद रखिए, एक तरह से आप याद रखिए कुतुब कुतुब मीनार जो थी इसकी नींव आप कह सकते हैं पहली मंजिल का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। लेकिन आगे आप देखिए, आगे की मंजिलों का निर्माण किसने करवाया? ये करवाया इल्तुतमिश ने। फिर आप देखेंगे फिरोज तुगलक के समय बिजली गिरने के कारण इसकी चौथी मंजिल नष्ट हो गई थी और जिसके कारण फिरोज ने इसे दो मंजिल और मंजिलें बनवा दी थी। इसमें पांच मंजिलें हो गई हैं और इसकी ऊंचाई की बात करें तो नौ फीट से बढ़कर ये दो सौ चौंतीस फीट हो गई है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि तीन शासकों का योगदान लगा हुआ है, कुतुबुद्दीन ऐबक, फिर आप देखिए इल्तुतमिश और फिर आप देखेंगे फिरोज तुगलक। कौन? फिरोज तुगलक। और प्राचीन नालंदा जो विश्वविद्यालय था ना, इसको ध्वस्त करने वाला ऐबक का सहायक सेनापति था बख्तियार खिलजी। तो नालंदा विश्वविद्यालय को मिटाने वाला कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का सहायक सेनापति था, सेनानायक था बख्तियार खिलजी, इसे भी याद रखिएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ हो जाती है 1210 में। चौगान खेल रहे थे और चौगान खेलते समय घोड़े से गिर गए और इसे लाहौर में दफनाया गया। अगर आपसे पूछे कि कुतुबुद्दीन ऐबक को कहाँ दफनाया गया था, तो लाहौर में दफनाया गया था। अब आप कहेंगे कि ऐबक का, कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी कौन होता है? तो ये होता है आराम शाह। कौन? आराम शाह, और जिसने आठ महीनों तक शासन किया था। आराम शाह की हत्या करके इल्तुतमिश बारह सौ ग्यारह में दिल्ली की गद्दी संभालता है। तो गुलाम वंश में पहले आपका कुतुबुद्दीन ऐबक आता है, फिर आराम शाह आता है, फिर इल्तुतमिश आता है। और इल्तुतमिश की अगर हम लोग बात करें तो इल्तुतमिश तुर्कमेनिस्तान का इल्बरी तुर्क था, जो ऐबक का गुलाम और दामाद भी था, यानी कि दामाद अपनी बेटी, उनकी कुतुबुद्दीन ऐबक की बेटी का पति ऐबक की मृत्यु के समय वह बदायूं का गवर्नर हुआ करता था। और इल्तुत के महत्वपूर्ण अगर कार्यों को हम देखें कि इल्तुतमिश ने कौन से महत्वपूर्ण काम किए थे बताइए। कुतुब मीनार के निर्माण को पूर्ण कराया है इसने, किसने? इल्तुतमिश ने। सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के जारी किए थे इसी ने, चांदी का टंका और तांबा का जीतल, तांबे का जीतल, ये इल्तुतमिश के कार्य है। एकता प्रणाली भी चलाई थी इसने, इल्तुतमिश ने। चालीस गुलाम सरदारों का संगठन बनाया था जो तुर्कान ए चहलगानी के नाम से जानते थे इसे। सर्वप्रथम दिल्ली के अमीरों का दमन भी आप देखेंगे इल्तुतमिश ने किया था। ये काम आप लोग याद रखिएगा सर इनके शासकों के, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आते रहते हैं आपके स्टेट PCS हो, सिविल सर्विस हो, या SSC Bank हो, या आप देखिए टीचर भर्ती होती रहती है, पुलिस एसआई, इस तरह के कई एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। फिर आप देखेंगे इल्तुतमिश लाहौर से राजधानी को स्थानांतरित करके दिल्ली लाता है। सबसे पहले दिल्ली राजधानी किसने बनाई थी? इल्तुतमिश ने। और इसने हौज ए सुल्तानी का निर्माण दिल्ली एक कुहना के निकट करवाया था। हौज ए सुल्तानी का निर्माण किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश का पहला शासक था जिसने बारह सौ उनतीस में बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद का की वैधानिक स्वीकृति प्राप्त की। और इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाती है अप्रैल बारह सौ छत्तीस में। कब? बारह सौ छत्तीस में। और चंगेज खां से बचने के लिए ख्वा-, ख्वारिज्म के सम्राट जलालुद्दीन को इल्तुतमिश ने अपने यहाँ शरण नहीं दी थी। और इल्तुतमिश के बाद उसका पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज गद्दी पर बैठता है। इल्तुतमिश के बाद कौन बैठता है गद्दी पर बताइए? इसका नाम था रुकनुद्दीन फिरोज था। और ऐसा माना जाता है कि एक आयोग शासक था और इसके अल्पकालीन शासक पर उसकी मां शाह तुर्कान छाई रहती थी। और शाह तुर्कान के अवांछित प्रभाव से परेशान होकर तुर्की अमीरों ने रुकनुद्दीन को हटाकर रजिया को सिंहासन पर आसीन किया। और इस प्रकार आप देखेंगे रजिया बेगम प्रथम मुस्लिम शासक महिला थी जिसने शासन की बागडोर संभाली थी। तो ये भी आपसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, रजिया बेगम को याद रखिएगा। रजिया ने पर्दा प्रथा का त्याग कर पुरुषों की तरह चोगा, काबा और कुलाह टोपी पहनकर राज दरबार में खुले मुंह से जाने लगी। और आप सोचिए कि उस समय महिलाओं पर कितनी पाबंदियां लगाई जाती थी। रजिया ने मलिक जलालुद्दीन याकूत को अमीर आकूर घोड़े का सरदार नियुक्त किया था और गैर तुर्कों को सामंत बनाने की रजिया के प्रयासों से तुर्की अमीर विरुद्ध हो गए थे और उसे बंदी बनाकर दिल्ली की गद्दी पर मुइजुद्दीन बहराम शाह को बैठा दिया था। और कई बार शासकों के नाम दे देगा और गुलाम शासक में आपको क्रम से पूछ लेगा कि इस क्रम में सबसे पहले कौन आया, बीच में इस तरह क्रम आपको सही क्रम बताना है, ठीक है।
रजिया की शादी अल्तुनिया के साथ हुई थी और इससे शादी करने के बाद रजिया ने पुनः गद्दी प्राप्त करने का प्रयास किया, लेकिन वह असफल होती है और रजिया की हत्या 13 अक्टूबर 1240 को डाकुओं के द्वारा कैथल के पास कर दी जाती है। यहाँ आप देखेंगे कि रजिया की कहानी खत्म हो जाती है। फिर आप देखेंगे बहराम शाह को बंदी बनाकर उसकी हत्या कर हत्या मई 1242 में कर दी जाती है। उसके बाद दिल्ली का सुल्तान अलाउद्दीन मसूद शाह बनता है, अलाउद्दीन मसूद शाह। बलबन ने आप देखेंगे षड्यंत्र के द्वारा 1246 में अलाउद्दीन मसूद शाह को सुल्तान के पद से हटाकर नसरुद्दीन महमूद को सुल्तान बना दिया। फिर आप देखेंगे नसरुद्दीन महमूद ऐसा सुल्तान था जो टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करता था। ये जरूर याद रखिए, नसरुद्दीन महमूद ऐसा शासक था कि अपना जो जीवन निर्वाह था वो टोपी सीकर करता था, टोपी बनाकर करता था। बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह नसरुद्दीन महमूद से कर दिया और बलबन वास्तविक नाम का बहारुद्दीन था। यानी कि आप सोचिए बलबन का वास्तविक नाम क्या था? बहारुद्दीन। और वह इल्तुतमिश का गुलाम था। तुर्कान ए चहलगानी का विनाश, जो 40 लोगों का संगठन था एक तरह से, इसका विनाश किसने किया था? बलबन ने, तुर्कान ए चहलगानी का। बलबन 1266 ईस्वी में गयासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाता है और वह मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली की रक्षा करने में सफल भी हो जाता है। सेरी नामक नया नगर बलबन ने ही बसाया था। किसने? बलबन ने ही। राज दरबार में आप देखेंगे सिजदा और पेपोस प्रथा की शुरुआत बलबन ने ही की थी। बलबन ने फारसी रीति रिवाज पर आधारित नवरोज, फारसी साल का पहला दिन, उत्सव का प्रारंभ भी किया था। अपने विरोधियों के प्रति बलबन ने कठोर लोहे और रक्त की नीति भी अपनाई थी। ये भी आप लोग याद रखिएगा, लोहे और रक्त की नीति किसने अपनाई थी? बलबन ने। नसरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलगू खां की उपाधि दी थी। किसकी? उलूग खां की। ये भी आप लोग याद रखिएगा, नसरुद्दीन महमूद ने बलबन को किसकी उपाधि दी थी? उलूग खां की। बलबन आखेट अभियान के बहाने अपनी सेना को लंबी दूरी तक कवायद कराकर दुरुस्त दुरुस्त रखता था। और बलबन के दरबार में फारसी की प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो और अमीर हसन हुआ करते थे। और गुलाम वंश के अगर अंतिम शासक की अगर आपसे करें तो सम, समुद्दीन कैमुअर्स इसका अंतिम शासक था। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग बल गुलाम वंश के बाद खिलजी वंश की तरफ। और 1290 से लेकर 1320 ईस्वी तक आपका खिलजी वंश रहता है। 1290 से शुरू होता है और तेरह भी तेरह सौ बीस तक रहता है। गुलाम वंश के शासन को समाप्त कर 13 जून 1290 को जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना करता है। अगर आपसे पूछे, क्या पूछे कि खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी, तो याद रखिएगा अलाउद्दीन फिरोज शाह खिलजी ने। ठीक है, और इसने किलोखरी को अपनी राजधानी बनाया था। किलोखरी को राजधानी बनाया था किसने? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग, जलालुद्दीन की हत्या हो जाती है बारह सौ छियानवे ईस्वी में और इसके भतीजा और दामाद अलाउद्दीन खिलजी ने कड़ा मानिकपुर प्रयाग में कर दी थी। ठीक है, मानिकपुर आप लोगों ने जरूर सुना होगा। वहीं जलालुद्दीन की हत्या हो जाती है कब? बारह सौ छियानवे में। कौन कर देता है? अलाउद्दीन खिलजी कर देता है। और बारह अक्टूबर बारह सौ छियानवे को, बारह अक्टूबर बारह सौ छियानवे को अलाउद्दीन दिल्ली का सुल्तान बन जाता है। और अलाउद्दीन की अगर बचपन के नाम की अगर आपसे पूछे तो इसका अली और गुरसास्प इसका बचपन का नाम था। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन देने और स्थायी सेना को नींव रख नींव रखी थी। और दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी के पास सबसे विशाल स्थायी सेना थी, तो ये भी याद रखिएगा। घोड़ा दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा शुरुआत किसने की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। अलाउद्दीन ने भू राजस्व दर को बढ़ाकर उपज का एक दुहाई भाग एक बटे दो भाग कर दिया था और इसमें खम्स लूट का धन सुल्तान का हिस्सा होता था, इसमें एक चौथाई भाग, ठीक है, वो एक चौथाई भाग के स्थान पर इसने तीन चौथाई भाग कर दिया था, तो ये भी याद रखिएगा। अमीर खुसरो का मूल नाम अगर पूछे आपसे तो इसका मूल नाम था मोहम्मद, क्या था? मोहम्मद हसन। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है ना, इसलिए बता रहा हूं। अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था? मोहम्मद हसन। उसका जन्म पटियाला, कहाँ बताइए, कुछ तो बता पाओगे या नहीं बता पाओगे? पटियाली पश्चिम में उत्तर प्रदेश बदायूं के पास हुआ था। कब हुआ था? बारह सौ बानवे बावन में। और खुसरो प्रसिद्ध सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। अगर आपसे पूछे कि खुसरो के गुरु का क्या नाम था तो बताइए। तो संत, सूफी संत थे शेख निजामुद्दीन औलिया, और वह बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक दिल्ली सुल्तानों के दरबार में रहे खुसरो साहब। इन्हें तूती तूतिए हिंद, भारत का तोता के नाम से भी आप लोग जानते हैं। सितार और तबले का आविष्कार का श्रेय भी अमीर खुसरो को ही दिया जाता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आगे अगर हम लोग अलाउद्दीन खिलजी की बात करें तो इसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तौलने वाले व्यक्तियों के शरीर से मांस काट लेने का आदेश दिया था। इसने अपने शासनकाल में मूल नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया था। आप सोचिए कि आप बाजार से कुछ शक्कर खरीदने जा रहे हैं अलाउद्दीन के समय, और मान लीजिए कि 900 ग्राम शक्कर दे दी जाए तो 10 ग्राम आप देखिए उस व्यापारी के शरीर से मांस एक तरह से निकाल लिया जाता था। इसलिए बड़े डरते थे उस समय व्यापारी।
दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन ने मलिक कपूर को भेजा था, काफूर को। और आप देखिए कि ये हिजड़ा था और बड़ा वफादार भी था। जमीयत खान खाना मस्जिद, अलाई दरवाजा, श्री का किला और हजार खंबा का महल का निर्माण अलाउद्दीन ने करवाया था। इन सभी को याद रखिएगा, इनसे पूछ लेगा क्वेश्चन। अलाई दरवाजा को इस्लामी वास्तुकला का रतन भी कहते हैं। किसे? अलाई दरवाजा को। और देवी अधिकार के सिद्धांत को अलाउद्दीन ने ही चलाया था। सिकंदर ईसानी की उपाधि से भी से स्वयं को अलाउद्दीन खिलजी ने ही व्यवस्थित किया था। अलाउद्दीन ने मलिक याकूब को दीवान ए रिया, रियासत नियुक्त किया था। किसे? या, मलिक याकूब को। यहाँ भी कुछ पॉइंट दिए गए। बाजार नियंत्रण करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनाए जाने वाले नवीन पद कौन कौन से थे? दीवान ए रिया दीवान ए रियासत। यह व्यापारियों पर नियंत्रण रखता था और यह बाजार नियंत्रण की पूरी व्यवस्था का संचालन करता था। कौन? दीवान ए रिया, रियासत। और दूसरा था सहना ए मंडी। प्रत्येक बाजार में बाजार का अधीक्षक होता था। बरीद बाजार के अंदर घूमकर बाजार का निरीक्षण करता था। वह बरीद मुनहियान व गुप्तचर एक गुप्त सूचनाएं प्राप्त करता था। आप सोचिए कि आज की ही वर्तमान जो आप देखते हैं ना सुरक्षा प्रणाली या बाजार की प्रणाली, इसी तरह आप देखिए उस समय अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। गुप्तचर आज भी आप लोग देखते हैं, होते हैं ना सरकारों के, एक दूसरे देश में रहते हैं जासूस, ठीक है। फिर आप देखिए अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त परवाना नवीस नामक अधिकारी वस्तुओं की परमिट जारी करता था। सहना ए मंडी यहाँ खाद्यान्नों की बिक्री हेतु लाया जाता था खाद्यान्नों को। सराय अदल यहाँ वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी, मेवा, दीपक का तेल और अन्य निर्मित वस्तुएं बिकने के लिए आती थी। अलाउद्दीन खिलजी की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी जल जियाउद्दीन बर्नी की कृति तारीख फिरोजशाही में मिलती है। और एक क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है आपसे, तारीख फिरोजशाही किसकी कृति है बताइए? फिरोज शाही तो याद रखिए जियाउद्दीन की है। किसकी? जियाउद्दीन की, ठीक है। और खजाइनुल फतू अमीर खुसरो, रेहला इब्न बतूता एवं इसमें आप देखेंगे एक और फुतु फुतुहस्सलातीन ईसामी की कृति थी एक, ठीक है। और मूल्य नियंत्रण को सफल बनाने में मुहतसिब, सेंसर एवं नाजिब नापतोल अधिकारी की महत्वपूर्ण भूमिका हुआ करती थी। और राजस्व सुधार राजस्व सुधार के अंतर्गत अलाउद्दीन ने सर्वप्रथम मिल्क, क्या मिल्क, और उसमें आप देखें इनाम वक्फ के अंतर्गत दी गई भूमि को वापस लेने उसे खालसा भूमि में बदल दिया था। और अलाउद्दीन ने अगर आप देखें अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाए जाने वाले दो नवीन कर थे। एक तो चराई कर दुधाऊ पशुओं पर लगाया जाता था, एक गड़ी कर जो घरों और झोपड़ियों पर लगाया जाता था। ये इन दोनों को याद रखिए, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा नए कर लगाए थे, एक तो चराई कर और एक था आपका गड़ी कर, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
आगे चलते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में बारह सौ संतानवे से लेकर तेरह सौ छह तक मंगोलों के छह आक्रमण हुए थे। प्रथम आक्रमण होता है मंगोलों का, आप देखेंगे बारह सौ संतानवे में कादर खां के नेतृत्व में, दूसरा आक्रमण बारह सौ अंठानवे में सल्दी के नेतृत्व में, और तीसरा आक्रमण होता है बारह सौ निन्यानवे में कुतलुग लोग ख्वाजा के नेतृत्व में, चौथा आक्रमण होता है तेरह सौ तीन में ताग, तागी के नेतृत्व में, पांचवा आक्रमण होता है तेरह सौ पाँच में अली बेग और तार तात के ताक के नेतृत्व में, और छठा आक्रमण होता है तेरह सौ छह में कबक और एक बाल मंद के नेतृत्व में। तो इन्हें भी याद रखिएगा। और अलाउद्दीन खिलजी की अगर मौत की बात करें तो पांच जनवरी तेरह सौ सोलह में, पांच जनवरी तेरह सौ सोलह में इसकी डेथ हो जाती है अलाउद्दीन खिलजी की। फिर आप देखिए कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी बारह तेरह सौ सोलह में दिल्ली की गद्दी पर बैठता है, सिंहासन पर बैठता है। कौन? कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी के बाद खिलजी वंश का शासक, अगला शासक कौन होता है? कुतुबुद्दीन मुबारक। और इसे नग्न स्थिति स्त्री पुरुष की संगत पसंद थी। और मुबारक खिलजी कभी-कभी राज दरबार में स्त्रियों का वस्त्र पहन कर आता था। वर्णी के अनुसार मुबारक कभी-कभी नग्न होकर भी दरबारियों के बीच दौड़ा करता था। और मुबारक खान ने खलीफा की उपाधि धारण की थी। और आप देखेंगे मुबारक के वजीर खुसरो खान ने पंद्रह अप्रैल तेरह सौ तीस ईस्वी को इसकी हत्या कर दी और स्वयं दिल्ली के सिंहासन पर बैठ गया। और खुसरो खान ने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की हुई थी। एक बात और याद रखिएगा, आपने भी हमारे देश की वर्तमान राजनीति में आप लोग देखते होंगे जिनके बाप दादा बड़े आप सोचिए कि सफल पॉलिटिशियन रहे हैं, राजनीतिक रहे हैं, वो आज आप सोचिए कि अपनी विधानसभा का चुनाव भी नहीं जीत पा रहे, आप सोचिए सरपंची का चुनाव भी नहीं जीत पा रहे। तो देखिए उन्हें राजनीतिक विरासत मिल भली जाए लेकिन उसे आगे बढ़ाना बड़ा मुश्किल होता है। यही इसी तरह आप देख सकते हैं कि अलाउद्दीन के बाद कुतुबुद्दीन मुबारक का होता है। अब आप देखिए कि अगर उसमें योग्यता नहीं होगी तो जनता बहुत टाइम तक उसे झेल नहीं पाएगी, ठीक है। फिर आप देखिए खिलजी वंश के बाद आता है तुगलक वंश, और इन सभी वंशों को भी आप लोग दिल्ली सल्तनत में याद रखिएगा क्रम से। तो तुगलक वंश तेरह सौ बीस में आ जाता है और तेरह सौ अंठानवे ईस्वी तक रहता है। कब तक? तेरह सौ अंठानवे तक रहता है। पांच सितंबर तेरह सौ बीस की बात है कि खुसरो खान को पराजित करके गाजी मलिक या फिर इसे तुगलक गाजी ग्यासुद्दीन तुगलक के नाम से भी जानते हैं, आठ सितंबर तेरह सौ बीस को दिल्ली के सिंहासन पर बैठता है। तो अगर आपसे पूछे कि तुगलक वंश का संस्थापक कौन था, तो याद रखिए गाजी मलिक, या फिर इसे आप लोग तुगलक गाजी ग्यासुद्दीन तुगलक के नाम से भी जानते हैं। इन दोनों नाम को आप लोग याद रखिएगा।
और गयासुद्दीन ने अलाउद्दीन के समय में लिए गए अमीरों की भूमिका पुनः लौटा दी थी और इसने सिंचाई के लिए कुएं और नहरों का निर्माण भी करवाया था। संभवतः नहरों का निर्माण करने वाला गयासुद्दीन प्रथम शासक था। इस पॉइंट को आप लोग नोट कर लीजिएगा, याद कर लीजिए। गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के समीप स्थित पहाड़ियों पर तुगलकाबाद नामक एक नया नगर भी बनाया था। रोमन शैली में निर्मित इस नगर में एक दुर्ग का निर्माण भी हुआ। इस दुर्ग को छप्पन कोट के नाम से भी हम लोग जानते हैं। दिल्ली के समीप है एक तुगलकाबाद, इसी की बात हो रही है। रोमन शैली में निर्मित है और छप्पन कोट के नाम से भी जानते हैं, छप्पन कोट के नाम से, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा क्रियान्वित कुछ चार योजनाएं हैं। एक तो आप देखेंगे दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि, ये तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस की बात है। राजधानी परिवर्तन तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस की बात है। सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन तेरह सौ उनतीस तीस की बात है। खुरासन और कराचिल का अभियान, ठीक है। इन चार को पॉइंटों को भी याद रखिएगा। गयासुद्दीन तुगलक की डेथ हो जाती तेरह सौ पच्चीस में। गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु तेरह तेरह सौ पच्चीस में बंगाल के अभियान से लौटते समय जूना खां द्वारा निर्मित लकड़ी के महल में दबकर हो गई थी। और गयासुद्दीन के बाद उल, उलूग खां या फिर जूना खां मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। मोहम्मद बिन तुगलक, याद रखिए मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा चलाए गए थे। फिर आप लोग गयासुद्दीन के समझ लें ये सभी काम, ठीक है। और मध्य आप देखेंगे ये, ये आपका गयासुद्दीन के बाद उलूग खां या जूना खां मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से बैठा था दिल्ली की गद्दी पर। और मध्यकालीन सभी सुल्तानों में मोहम्मद तुगलक सर्वाधिक शिक्षित विद्वान और योग्य व्यक्ति था, पढ़ा लिखा था। तो ऐसे पढ़े लिखे राजाओं को चुनना अच्छा रहता है। मोहम्मद बिन तुगलक को अपनी सनक भरी योजनाओं, क्रूर कृत्यों और दूसरों के सुख दुख के प्रति उपेक्षा भाव रखने के कारण स्वप्नशील, पागल और रक्त पिपासु कहा जाता है। और मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए अमीर ए कोही नामक एक नवीन विभाग की स्थापना की हुई थी। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है, अमीर ए कोही नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने। ये किससे संबंधित था? कृषि विभाग से। किससे? कृषि विभाग से संबंधित था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी में स्थानांतरित और इसका नाम दौलताबाद रखा था। तो दिल्ली से राजधानी देवनगरी देवगिरी ले जाता है और इसका नाम क्या? दौलताबाद इसने रखा मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक अपने प्रत्येक मलिक मलिक के सम्मान में दो पोशाक दिया करता था, एक जाड़े में और दूसरा गर्मी में। और ऐसा भी कहा जाता है कि डाक प्रबंधों के द्वारा मोहम्मद बिन तुगलक के लिए ताजे फल खुरासान से और पीने के लिए गंगा जल मंगवाया जाता था। गंगा जल आप समझ रहे हैं, तो गंगा का महत्व बहुत पहले से रहा है हमारे देश में।
सांकेतिक मुद्रा के अंतर्गत मोहम्मद बिन तुगलक ने कांसा फरिश्ता के अनुसार और तांबा बर्नी के अनुसार धातुओं के सिक्के चलवाए, जिनकी मूल्य चांदी के रुपये टंका के बराबर होता था। और एडवर्ड थॉमस ने मोहम्मद बिन तुगलक को प्रिंस ऑफ मनी अर्स की संज्ञा दी थी। किसने? एडवर्ड थॉमस ने मोहम्मद बिन तुगलक को। आगे चलते हैं हम लोग। और सांकेतिक मुद्रा का प्रयोग चीन के कुबलई खां और ईरान के गजन खां नामक एक मंगोल शासक ने भी किया था, तो इन्हें भी आप याद रख सकते हैं। अफ्रीकी मोरक्को यात्री इब्न बतूता लगभग 1333 में भारत आया था और सुल्तान ने इसे दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था और 1342 में सुल्तान ने इसे अपने राजदूत के रूप में चीन भी भेजा था। तो इब्न बतूता को आप लोग याद रखिएगा। इब्न बतूता की पुस्तक का नाम था रेहला। इसमें मोहम्मद तुगलक के समय की घटनाओं का वर्णन भी देखने को मिलेगा। इसने अपनी पुस्तक में विदेशी व्यापारियों के आवागमन, डाक चौकियों की स्थापना यानी डाक व्यवस्था, गुप्तचर व्यवस्था के बारे में भी लिखा है इस किताब में। इसने नगाड़ों की भारी ध्वनि के बीच एक स्त्री को सती होने के दृश्य का वर्णन भी किया। इसके अनुसार अगर कथा अनुसार माने तो सती होने के लिए सुल्तान से अनुमति लेनी पड़ती थी। मोहम्मद तुगलक के समय जिया नक्सवी पहला व्यक्ति था जिसने संस्कृत कथाओं की एक श्रृंखला का फारसी में अनुवाद भी किया था और इस पुस्तक का नाम था तूतीनामा। और इसने एक तोता एक ऐसी विराहिणी नायिका को कहानी सुनाता है जिसका पति यात्रा पर गया था। और मोहम्मद तुगलक ने जिन प्रभु सुरी नामक जैन साधु को अपने दरबार में बुलाकर सम्मान भी दिया था, जिन प्रभु सुरी को, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, ये धर्मनिरपेक्ष शासक कह सकते हैं आप लोग कि मतलब किसी को भी एक आपका ये सभी धर्मों को मानने वाला। और मोहम्मद तुगल-, तुगलक की मृत्यु हो जाती है बार बीस मार्च तेरह सौ इक्यावन को सिंध जाते समय थट्टा के निकट गोडाल में इसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे मोहम्मद, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में दक्षिण में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने 1336 में स्वतंत्र राज विजयनगर की स्थापना भी की थी। ये विजयनगर से क्वेश्चंस कई बार आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? हरिहर बुक्का दो भाई थे इन्होंने, कब? 1336 में। और याद रखिए मोहम्मद बिन तुगलक के स-, मतलब समान ही आप देखिए कि उसी के स-, उसी के समय काल में रहा है 1336 में। आप देखिए इसका भी शासन था और हरिहर बुक्का का भी शासन रहा है विजयनगर पर इसका। महाराष्ट्र में अलाउद्दीन बहमन शाह ने 1347 में स्वतंत्र बहमनी राज्य की स्थापना की थी। कहाँ? महाराष्ट्र में। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर इतिहासकार बदायूनी लिखता है, अंततः लोगों को उससे मुक्ति मिल गई और उसे लोगों से मिल गई। ये किसके संदर्भ में कहा गया था? मोहम्मद बिन तुगलक के।
मोहम्मद बिन तुगलक शेख अलाउद्दीन का शिष्य था। किसका? शेख अलाउद्दीन का। वह सल्तनत का पहला शासक था जो अजमेर में शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह और बहराइच में सलार मसूद गाजी के मकबरे में गया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने बदायूं में मीरन मुलहीन, दिल्ली में शेख निजामुद्दीन औलिया, मुल्तान में शेख रुकनुद्दीन, अजूधन में शेख मुल्तान आदि संतों की कब्र पर मकबरे भी बनवाए। ये सभी किसके काम थे? मोहम्मद बिन तुगलक के। फिर आप देखेंगे फिरोज तुगलक का राज्याभिषेक थट्टा के नज़दीक 20 मार्च तेरह सौ इक्यावन में होता है और पुनः फिरोज का राज्याभिषेक दिल्ली में अगस्त तेरह सौ इक्यावन में होता है और खलीफा द्वारा इसे कासिम अमीर उल मुमिनीन की उपाधि भी दी गई थी। किसे? फिरोज तुगलक को। मोहम्मद बिन तुगलक के बाद फिरोज तुगलक तुगलक वंश का शासक बनता है। राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत फिरोज ने अपने शासनकाल में 24 कष्टदायक करों को समाप्त कर दिया था और इसने केवल चार कर, जिसमें खराज, लगान, खुम्स, युद्ध में लूट का माल और जजिया और जकात को वसूल करने का आदेश दिया था। ये आप देखेंगे कि फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में बाकी 24 करों को तो नष्ट कर दिया गया था, एक तरह से खत्म कर दिया गया था, लेकिन चार बचे रहे थे। इनमें से चार कौन कौन से हैं, इन्हें आप लोग याद रख सकते हैं। चार को तो याद रख लीजिएगा, रख पाओगे या नहीं रख पाओगे बताओगे कुछ, ठीक है। फिर आप देखेंगे फिरोज तुगलक ब्राह्मणों पर जजिया लागू करने वाला पहला मुस्लिम शासक था। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछेगा या नहीं पूछेगा? क्या पूछेगा आपसे? ये पूछ लेगा आपसे कि ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू करने वाला पहला शासक कौन था, बताइए। तो ये था आपका फिरोज तुगलक। और फिरोज तुगलक ने एक नया कर लगाया था, सिंचाई पर कर, जो उपज का एक दसवां भाग हुआ करता था। फिरोज तुगलक ने पांच बड़ी नहरों का निर्माण भी करवाया था। फिरोज तुगलक ने 300 नए नगरों की स्थापना की थी। इसमें हिसार हो गया, फिरोजाबाद दिल्ली हो गया, फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर हो गए। और इसके शासनकाल में खिजरा खिजराबाद, टोपरा गांव एवं मेरठ में, मेरठ से अशोक के दो स्तंभों को लाकर दिल्ली में स्थापित किया था इसने। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। एक तो आपका खिजा खिजराबाद था, टोपरा गांव और मेरठ से, ठीक है, अशोक के दो स्तंभ थे। मुल्तान सुल्तान फिरोज तुगलक ने अनाथ मुस्लिम महिलाओं और विधवाओं लड़कियों की सहायता के लिए एक नए विभाग दीवान ए खैरात की स्थापना की थी। इस पॉइंट को भी, इस संस्था को भी इस, याद रखिएगा।
एक नया विभाग था एक तरह से, दीवान ए खैरात। किसने की थी इसकी स्थापना? सुल्तान फिरोज तुगलक ने। किसके लिए की थी? अनाथ मुस्लिम महिलाओं के लिए, विधवाओं के लिए और लड़कियों की सहायता के लिए। सल्तनत कालीन सुल्तानों के शासनकाल में सबसे अधिक दासों की संख्या करीब 1,80,000 फिरोज तुगलक के समय ही थी। दासों की देखभाल के लिए फिरोज ने एक नए विभाग की स्थापना की थी, दीवान ए बंदगान की, और इसने सैन्य पदों को वंशानुगत बना दिया था। यानी कि कहने का मतलब है कि उसके पिता के बाद वही उस पद पर रहेगा, समझ रहे हैं। और इसने अपनी आत्मकथा फतुहात ए फिरोज शाही की रचना की थी। तो फिर फिरोज खान ने, किसने, ये आप लोग याद रखिएगा, फिरोज तुगलक ने अपनी आत्मकथा लिखी फतुहात ए फिरोज शाही, और इसने जियाउ जियाउद्दीन बरनी और शमसे सिराज अफीक को अपना संरक्षण प्रदान किया था। इसने ज्वालामुखी मंदिर के पुस्तकालय से लूटे गए 1300 ग्रंथों में से कुछ फारसी के विद्वान अप्पा उद्दीन द्वारा दलायत फिरोज शाही नाम से अनुवाद भी कराया था। इसने चांदी और तांबे के मिश्रण से निर्मित सिक्के भारी संख्या में जारी किए थे, जिसे अद्धा और विक कहा जाता था। फिरोज तुगलक की डेथ हो जाती है सितंबर 1388 में। फिरोज काल में निर्मित खाने जहां तेलंगानी के मक, के मकबरा की तुलना जेरूसलम में निर्मित उमर ए मस्जिद से की जाती है। फिरोज, आप देखेंगे सुल्तान फिरोज तुगलक ने दिल्ली में कोटला फिरोज शाह दुर्ग का निर्माण भी करवाया था। तुगलक वंश का अंतिम शासक होता है नसरुद्दीन महमूद तुगलक। तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन होता है? नसरुद्दीन महमूद तुगलक। इसका शासन दिल्ली से पालम तक ही रह गया था। और तैमूर लंग ने सुल्तान नसरुद्दीन महमूद तुगलक के समय तेरह में दिल्ली पर आक्रमण कर दिया था, तेरह सौ अंठानवे में। और नसरुद्दीन के समय से ही मली मलिक को सरसर पूर्वाधिकारी पूर्व पूर्वाधिपति की उपाधि धारण कर एक हिजड़ा मलिक सरवर ने जौनपुर में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। फिर आप देखेंगे तुगलक वंश के बाद सैयद वंश आता है, ये 1414 से लेकर चौदह सौ इक्यावन तक रहता है। सैयद वंश की स्थापना की बात करें तो खिज्र खान ने इसकी स्थापना की थी और इसने सुल्तान की उपाधि ना धारण करके अपने को रियत ए आला की उपाधि से खुश रखा था। खिज्र खां तैमूर लंग का सेनापति था। भारत से लौटते समय तैलू तैमूर लंग ने खिज्र खां को मुल्तान, लाहौर और दीपालपुर का शासक नियुक्त किया था। खिज्र खां को नियमित रूप से तैमूर के पुत्र शाहरुख को कर भेजता था और खिज्र खां की मृत्यु हो जाती है, आप देखें 20 मई 1421 में। और खिज्र खां के पुत्र मुबारक खान ने शाह की उपाधि धारण की थी और याहिया बिन अहमद सरहिंदी को मुबारक शाह का संरक्षण भी प्राप्त था। इसकी पुस्तक तारीख मुबारक शाही में सैयद वंश के विषय में आपको जानकारी मिलेगी।
यमुना के किनारे मुबारक मुबारकाबाद की स्थापना मुबारक शाह ने की थी, यमुना नदी के किनारे। सैयद वंश का अंतिम सुल्तान होता है अलाउद्दीन आलम शाह और सैयद वंश का शासनकाल करीब आप देखेंगे सैंतीस साल तक रहता है, उसके बाद खत्म हो जाता है। फिर आप देखेंगे लोधी वंश आता है, ये चौदह सौ इक्यावन से आप देखेंगे पंद्रह सौ छब्बीस तक रहता है, जब तक पानी पानीपत का पहला युद्ध नहीं होता है। लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी था, आप सभी जानते हैं। लोधी वंश का शासक कौन था? बहलोल लोधी। कौन? बहलोल लोधी। और वह उन्नीस अप्रैल चौदह सौ इक्यावन में बहलोल शाह गाजी की उपाधि से दिल्ली का सिंहासन पर बैठता है। बहलोल लोधी बहलोल शाह गाजी की उपाधि लेकर दिल्ली की सत्ता पर बैठता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय बहलोल लोधी को ही जाता है। और बहलोल लोधी ने बहलोल सिक्कों के प्रचलन भी करवाया था। बहलोल सिक्के का प्रचलन किसने करवाया था? बहलोल लोधी ने। ये तो मुझे लगता है कि आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। वह अपने सरदारों को मकसद ए अली कहकर पुकारता था। वह अपने सरदारों के खड़े रहने की पर स्वयं भी खड़ा रहता था। तो आप समझ सकते हैं कि एक व्यवहारवादी शासक था। बहलोल लोधी का पुत्र निजाम खां सत्रह जुलाई चौदह सौ नवासी में सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पर बैठता है और सिकंदर लोधी के नाम से जिसे आप लोग जानते थे, जानते थे या नहीं जानते थे? और फिर आप देखें कि पंद्रह सौ चार में सिकंदर लोधी ने आगरा शहर की स्थापना की थी। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है। आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोधी ने। भूमि के लिए मापन के प्रमाणिक पैमाने गजे सिकंदरी का प्रचलन भी सिकंदर लोधी ने ही किया था। गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताएं लिखने वाला सुल्तान सिकंदर लोधी ही था। और सिकंदर लोधी ने आगरा को अपनी नई राजधानी बनाया था और इसके आदेश पर संस्कृत की एक आयुर्वेद ग्रंथ का फारसी में फरहंगी सिकंदरी के नाम से अनुवाद भी किया गया था। और इसने नगरकोट के ज्वालामुखी मंदिर की मूर्ति को तोड़कर उसके टुकड़ों को कसाईयों को मांस तोलने के लिए मांस तोलने के लिए दिया गया था। और इसीलिए आप देखिए कि इन्हीं शासकों के कारण मुस्लिम उस समय आप देखिए कि एक तरह से उन्हें जिम्मेदार ठहराया जाता है मंदिरों को तोड़ने में। और इसने मुसलमानों को ताजिया निकालने और मुसलमानों के लिए स्त्रियों को पिरो और संतों के मजार पर जाने का पर प्रतिबंध लगा दिया था। गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु 21 नवंबर और 1570 में हो जा 1517 में हो जाती है। इस दिन इसका पुत्र इब्राहिम इब्राहिम शाही की उपाधि से आगरा के सिंहासन पर बैठता है। सिकंदर के बाद इब्राहिम लोदी आता है और संभवतः दिल्ली के सुल्तानों में सिकंदर लोदी प्रथम सुल्तान था जो हिंदुओं के त्योहारों मुख्यतः होली में भाग लेता था। दिल्ली की मोठ मस्जिद सिकंदर लोदी के प्रधानमंत्री वजीरों मियाँ भुइया ने 1505 में बनवाई थी दिल्ली की मोठ मस्जिद। 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का प्रथम युद्ध होता है और इब्राहिम लोदी बाबर से हार जाता है और वह युद्ध में मारा जाता है। तो ये भी याद रखिए कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? 21 अप्रैल 1526 में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच होता है। और आप देखेंगे कि इसी युद्ध में इब्राहिम लोदी मारा जाता है। बाबर को अगर आपसे पूछे कि बाबर को भारत पर आक्रमण के लिए किसने बुलाया था, निमंत्रण दिया हुआ था, न्योता दिया हुआ था, तो इसमें दौलत खां थे और इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान थे। वो कहते हैं ना कि अपनी बर्बादी में अपने ही लोगों का हाथ होता है। तो यहाँ आप देखिए अपने भतीजे को हराने के लिए चाचा बाहरी लोगों को आमंत्रित कर रहा है। अगर हम लोग सल्तनत कालीन शासन व्यवस्था की बात करें तो केंद्रीय प्रशासन का मुखिया सुल्तान हुआ करता था। बलबन और अलाउद्दीन के समय अमीर प्रभावहीन हो गए थे। अमीरों का महत्व चरम चरमोत्कर्ष पर कब था? लोधी वंश के शासनकाल में। सल्तनत काल में मंत्री परिषद को मजलिस ए खलवत कहा जाता था। मजलिस ए खास में मजलिस ए खलवत की बैठक होती थी। बार ए खास, इसमें सुल्तान सभी दरबारियों, खानों और अमीरों, मल, मलिक, मालिकों और अन्य रईसों को बुलाता था। बार ए आजम, सुल्तान राजकीय कार्यों का अधिकांश भाग पूरा करता था। इसमें कुछ आपके मंत्री उससे संबंधित विभाग हुआ करते थे। ये आपके मंत्री हो गए, ये विभाग हो गए। जैसे वजीर प्रधानमंत्री होता था, राजस्व विभाग का प्रमुख, किसका? राजस्व विभाग का प्रमुख। मुशरीफ ए मुमालिक, ए महालेखाकार, ये प्रांतों और अन्य विभागों से प्राप्त आय व्यय का लेखा जोखा करता था। फिर आप देखिए मजमू आदर, ये उधार दे दिए गए धन का हिसाब रखता था। खजीन एक कोषाध्यक्ष था। आरेज ए मुमालिक ये दीवान अर्ज और सैन्य विभाग का, का प्रमुख होता था। सदर उस सुदूर ये धर्म विभाग और दान विभाग का प्रमुख था।
काजी उल कजात ये सुल्तान के बाद न्याय का सर्वोच्च अधिकारी था। बरीद ए मुमालिक ये गुप्तचर विभाग का प्रमुख अधिकारी था। वकील दर ये सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं की देखभाल करता था। दीवान ए खैरात ये दान विभाग का से जुड़ा हुआ था। दीवान ए बंदगान ये दास विभाग से और दीवान ए इस्तिहाक ये पेंशन विभाग से संबंधित था। ये आपके कुछ विभाग हैं जिन्हें बनाने वाले का सुल्तान का नाम हो गया। जैसे दीवान ए मुस्तखराज वित्त विभाग होता था, अलाउद्दीन खिलजी ने इसे बनवाया था। दीवान ए कोई किस कृषि विभाग था, मोहम्मद बिन तुगलक ने बनवाया था। दीवान ए अर्ज सैन्य विभाग था, बलबन ने बनवाया था। दीवान ए बंदगान ये फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया था। दीवान ए खैरात ये फिरोज शाह तुगलक ने। दीवान ए इस्तिहाक ये फिरोज शाह तुगलक ने। सल्तनत काल में दीवान रियासत रियासत धार्मिक मामलों, पवित्र स्थानों तथा योग्य विद्वानों और धर्म धर्मपरायण लोगों को वजीफा देता था। इसका अध्यक्ष था, प्रमुख सदर होता था, जो साधारणतः प्रधान काजी होता था, वह न्याय विभाग का भी अध्यक्ष हुआ करता था। दीवान इंसा नामक विभाग राज्य के पत्ताचार से संबंधित हुआ करता था। दीवान इंसा साम्राज्य की विभिन्न भागों में चल रही गतिविधियों का पूर्ण जानकारी के लिए दूतों की नियुक्ति की जाती थी और ये दूत बरीद कहलाते थे। इन दूतों को क्या कहते थे? बरीद कहते थे। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और शासक के सबसे ज्यादा विश्वात्मक लोग ही मुख्य बरीद के पद पर नियुक्त होते थे। लोक निर्माण विभाग की स्थापना फिरोज तुगलक ने की थी और यह विभाग नहरों और सार्वजनिक भवनों का निर्माण करता था, देखभाल करता था। तो ये भी याद रखिएगा। सल्तनत अनेक प्रांतों में बटा हुआ था। इसे इक्ता या सूबा कहा जाता था। यहाँ का शासक नायब या फिर वली या फिर मुफ्ती द्वारा होता था। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा, समझ रहे हैं। फिर आप देखेंगे इक्ताओं को सिकों जिलों में विभाजित किया जाता था, जहां का प्रमुख अधिकारी सिकदार होता था, जो एक सैनिक अधिकारी हुआ करता था। अगर राजस्व व्यवस्था की बात करें हम लोग तो सल्तनत काल की, तो इसमें उस ये मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर था। खराज एक गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर था। जकात ये मुसलमानों पर धार्मिक संपत्ति का चालीस बार लगता था। जजिया एक गैर मुस्लिमों पर धार्मिक कर था। खम्स यह लूटे हुए खानों अथवा भूमि में गड़े हुए खजानों से प्राप्त संपत्ति का एक पांचवा भाग था, जिस पर सुल्तान का अधिकार अधिकार होता था। शेष चार से पांच भाग आप देखेंगे उसके सैनिकों अथवा खजानों को प्राप्त करने वाले व्यक्तियों का अधिकार होता था इस पर। परंतु फिरोज शाह तुगलक को छोड़कर अन्य सभी शासकों ने चार पांच हिस्सा स्वयं अपने पास अपने लिए रखा। सुल्तान सिकंदर लोदी ने गड़े हुए खजानों में से कोई हिस्सा नहीं लिया।
तो ये सभी कर हो गए। सिक्कों को परगनों में विभाजित किया जाता था। आमिल परगने का मुख्य अधिकारी था और मुशरिफ लगान को निश्चित करने वाला अधिकारी हुआ करता था। एक शहर या सौ गांव के शासन की देखरेख करने के लिए अमीर ए सदा नामक अधिकारी हुआ करता था। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई की बात करें तो ग्राम होता था और ग्राम में सबसे अधिक प्रभावशाली लोग खुद छोटे जमींदार, मुकद्दम ए मुखिया होते थे। ग्राम एक पटवारी होता था, ग्राम का एक पटवारी होता था। सुल्तान की स्थायी सेना को खास बेल, खास खेल नाम दिया जाता था। मंगोल सेना के वर्गीकरण की दशमलव प्रणाली को सल्तनत कालीन सैन्य व्यवस्था का आधार बनाया गया। दस अश्वारोही एक सर एक खेल, दस सर एक खेल एक सिपाही सलाहकार, दस सिपाही सलाहकार एक अमीर, दस अमीर एक मलिक और दस मलिक एक खान। ठीक है। और सल्तनत काल में बारूद की सहायता से गोला फेंकने वाली मशीन को मंगलीक तथा अर्दाक अर्दा अर्राद भी कहा जाता था इसे। अलाउद्दीन खिलजी ने इक्ता व्यवस्था को समाप्त किया था। क्या किया था? समाप्त कर दिया था। ये भी आप लोग याद रखना चाहिए। ठीक है। और इक्ता व्यवस्था की दोबारा शुरुआत किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने। अलाउद्दीन खिलजी ने इसे समाप्त कर दिया था और फिरोज शाह तुगलक ने इसे पुनः शुरू करवाया था। सल्तनत काल में अच्छी नस्ल के घोड़े तुर्की, अरब और रूस से मंगाए जाते थे। हाथी मुक्ता बंगाल से मंगाए जाते थे। सल्तनत कालीन कानून शरीयत तो कुरान और हदीस पर आधारित था। मुस्लिम कानून के चार महत्वपूर्ण स्रोत थे, एक तो कुरान, हदीस, इज्मा और क्या कियास। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। सुल्तान सप्ताह में दो बार दरबार में न्याय करने के लिए उपस्थित होता था और सल्तनत काल में लगान निर्धारित करने की मिश्रित प्रणाली को मुक्ताई कहा जाता था। भूमि की नाप नाप जोख के करने के बाद क्षेत्रफल के आधार पर लगान का निर्धारण मसाहत कहलाता था। इसकी शुरुआत अलाउद्दीन अलाउद्दीन ने की थी और पूर्णतः केंद्र के नियंत्रण में रहने वाली भूमि खालसा भूमि कहलाती थी। अलाउद्दीन ने दान की गई अधिकांश भूमि को छीनकर खालसा भूमि में परिवर्तित कर दिया था। सल्तनत कालीन मुद्रा व्यवस्था चांदी के टक, टंके और तांबे की दिरहम पर आधारित था। देवल सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध था। कौन? देवल। और ये आप देखिए स्थान हो गया, प्रसिद्धि के कारण हो गए। सरस्वती, ये अच्छी किस्म के चावल यहाँ होते थे। अनहिलवाड़ अनहिलवाड़ा ये व्यापारियों का तीर्थ स्थल माना जाता था। सतगांव रेशमी रजाइयों के लिए प्रसिद्ध था। आगरा नील उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। बनारस सोने चांदी और जड़ी जड़ी का काम के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है।
फिर आप देखेंगे ये सल्तनत काम, सल्तनत काल खत्म हो जाता है। फिर चलते हैं हम लोग विजयनगर साम्राज्य की बात करते हैं। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी, जो पांच भाइयों के परिवार के अंग थे। और विजयनगर का शाब्दिक अर्थ होता है जीत का शहर। हरिहर और बुक्का ने विजयनगर की स्थापना विद्यारण्य संत से आशीर्वाद प्राप्त करके की थी। हरिहर बुक्का ने अपने पिता संगम के नाम पर संगम राजवंश की स्थापना की थी, ठीक है। और इसमें अगर संगम वंश के प्रमुख शासकों की बात करें तो हरिहर हो गया, ये 1336 से 1356 तक रहता है। बुक्का फर्स्ट ये 1356 से 1377 तक रहता है। हरिहर सेकंड द्वितीय ये 1377 से 1404 तक रहता है। देवराय फर्स्ट प्रथम ये 1406 से लेकर 1422 तक रहता है। देवराय द्वितीय ये 1422 से 1446 तक रहता है। मल्लिकार्जुन ये 1446 से 1465, विरूपाक्ष से द्वितीय ये आप देखेंगे 1465 से 1485 तक रहते हैं। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी हुआ करती थी। क्या? हम्पी। और विजयनगर साम्राज्य की खंडहर तुंगभद्रा नदी पर स्थित थे। इसकी राजभाषा तेलुगु हुआ करती थी। क्या? तेलुगु हुआ करती थी। हरिहर बुक्का अपने पहले वारंगल के काकतीय शासक प्रताप रुद्रदेव के सामंत थे। विजयनगर साम्राज्य क्रमशः निम्न वंशों से ने शासन किया। इस पर संगम ने भी, सलोब ने भी, तुलुब ने भी और आरावीडु वंश ने भी किया। किस पर? विजयनगर साम्राज्य पर। बुक्का प्रथम ने वेदमार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि भी धारण की हुई थी। किसने? बुक्का प्रथम ने। हरिहर द्वितीय ने संगम शासकों में सबसे पहले महाराजा धीराज की उपाधि ली हुई थी। किसने? हरिहर द्वितीय ने। इटली का यात्री निकोलो कांटी विजयनगर की यात्रा पर देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि निकोलो कांटी विजयनगर की यात्रा पर किसके शासनकाल में आया था? देवराय प्रथम के। ये कहाँ का यात्री था? इटली का। देवराय प्रथम ने तुंगभद्रा नदी पर एक बांध बनवाया था ताकि जल की कमी दूर की जा सके और इसे नहरों के नहरें ला जा सकी और सिंचाई के लिए उसने हरिद्रा नदी पर भी बांध बनवाया था। संगम वंश का सबसे प्रतापी राजा देवराय द्वितीय हुआ, हुआ और इसे इमाड़ी देव भी कहा जाता है। फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय के शासनकाल में ही विजयनगर आया था और इसके अनुसार विजयनगर में पुलिस वालों का वेतन वेश्यालय की आय से दिया जाता था। तो आप समझ सकते हैं। तेलुगु कवि श्रीनाथ कुछ दिनों तक देवराय द्वितीय के दरबार में भी रहे थे। अगर फरिश्ता की हम लोग माने थे देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में 2000 मुसलमानों को भर्ती किया था और उन्हें जागीरें भी दी हुई थी। और एक अभिलेख में देवराय द्वितीय को जग वेटकर वेटेकर हाथियों का शिकारी कहा जाता था। देवराय द्वितीय ने संस्कृत ग्रंथ महानाटक सुधानिधि और ब्रह्मासूत्र पर भाष्य भी लिखा था।
मल्लिकार्जुन को प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता है, प्रौढ़ देवराय। सालुव नरसिंह ने विजयनगर में दूसरे राजवंश सालुव वंश की स्थापना की थी। किसने? सालुव नरसिंह ने। ये आप चौदह सौ पचासी से लेकर पंद्रह सौ छह तक रहता है। तुलुव वंश की स्थापना वीर तुलुव वंश की स्थापना सालुव वंश की अगर पूछे तो सालो सालुव नरसिंह ने की थी, और अगर तुलुव वंश की बात करें तो ये वीर नरसिंह ने की थी पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह सौ पैंसठ तक। तुलुव वंश का महान शासक हुआ कृष्णदेव राय और आठ अगस्त उन्नीस पंद्रह सौ नौ को शासक बना था। और सालव तिम्मा कृष्णदेव राय का यो, योग्य मंत्री एवं सेनापति था। और बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक भी बताया था। कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगोस पायस विजयनगर आया था, ये भी याद रखिएगा। कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिन्हें अष्ट दिग्गज कहा जाता था। किसने? कृष्णदेव राय के, ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसके शासनकाल में तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग कहा गया है। कृष्णदेव राय ने तेलुगु में अमुक्त माल्यद और संस्कृत में जामवती कल्याणम की रचना भी की थी कृष्णदेव राय ने। पांडुरंग महात्म्य की रचना तेनालीराम रामकृष्ण की थी। और नागलपुर नामक नए नगर और हजारा विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण भी आप देखेंगे कृष्णदेव राय ने करवाया था। कृष्णदेव राय की डॉट मौत की बात करें तो पंद्रह सौ उनतीस में हो जाती है। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज, अभिनव भोज और आंध्र पितामह आदि उपाधियां भी धारण की हुई थी, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तुलु वंश का अंतिम शासक होता है सदाशिव, ये भी याद रखिएगा। राक्षसी तंगड़ी या तालीकोटा या फिर से आप लोग बन्नी हट्टी का युद्ध तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। इसी युद्ध के कारण विजयनगर का पतन भी हुआ था, ये भी याद रखिएगा। विजयनगर के विरुद्ध बने दक्षिण राज्यों के संघ में शामिल थी। बीजापुर हो गया, अहमदनगर हो गया, गोलकोंडा हो गया, बीदर हो गया। इस संयुक्त मोर्चे का नेतृत्व अली आदिल शाह ने किया था। तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर का नेतृत्व राम राय कर रहा था और विजयनगर के राजाओं और बहमनी के सुल्तानों के हित हित तीन अलग अलग क्षेत्रों में आपस में टकराते थे। एक तो तुंगभद्रा के द्वाप में, कृष्णा गोदावरी के कछार में और मराठवाड़ा प्रदेश में। तालीकोटा युद्ध के बाद सदाशिव ने तिरुमल के सहयोग से पेनुकोंडा को राजधानी बनाकर शासन करना प्रारंभ किया था। और विजयनगर के चौथे राजवंश अरावीडु वंश, ये पंद्रह सौ सत्तर से लेकर सोलह सौ बहत्तर तक रहता है। इसकी स्थापना की बात करें तो तिरुमल ने सदाशिव को अपदस्थ करके पेनुकोंडा में किया था और अरावीडु वंश का अंतिम शासक था रंग तृतीय, ठीक है। अरावीडु शासक वेंकट द्वितीय के शासनकाल में ही वोडियार ने सोलह सौ बारह में मैसूर राज्य की स्थापना कर दी थी।
फिर आप देखेंगे विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक इकाई का क्रम घटते हुए क्रम में प्रांत जिसे मंडल, कोट्टम या बल वलनाडु, जिला नाडु, मिलागांव 50 ग्राम का समूह था और ग्राम था। विजयनगर कालीन सेना नायकों को नायक कहा जाता था। ये नामक नायक वस्तुतः भूसामंत थे जिन्हें राजा वेतन के बदले अथवा उन्हें अधीनस्थ सेवा सेना रखरखाव के लिए विशेष भूखंड देते थे जो अमरम कहलाता था। ठीक है, फिर आप देखेंगे अयंगर व्यवस्था। प्रशासन को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए प्रत्येक गांव को एक स्वतंत्र इकाई के रूप में संगठित किया गया था और इन ग्रामीण इकाइयों पर शासन हेतु बारह प्रशासकीय अधिकारी नियुक्त किए जाते थे और जिनको सामयिक रूप से अयंगर कहा जाता था। ये आवेतनिक होते थे और इनकी सेवाओं के पहले सरकार इन्हें पूर्णतः लगान मुक्त या कर मुक्त भूमि दिया करती थी। इनका पद अनुवांशिक होता था, वह इस पद को बेच या गिरवी भी रख सकते थे और ग्राम स्तर पर की कोई भी संपत्ति इन अधिकारियों की इजाजत के बगैर ना तो बेची जा सकती थी ना ही दान की जा सकती थी। विजयनगर में आने वाले अगर प्रमुख विदेशी यात्रियों की बात करें तो जैसे निकोलो कॉन्टी हो गया, ये इटली का था, 1420 में आया था देवराय फर्स्ट के शासन में। अब्दुल रज्जाक की अगर बात करें तो फारस का था, 1442 में आया था देवराय द्वितीय के शासनकाल में। नुनीज ये पुर्तगाली था, तेरह पंद्रह सौ पैंतीस में आया था। अच्युत गए राय के शासनकाल में। डोमिंग पायस ये पुर्तगाली था, 1515 में आया था। और कृष्णदेव राय के वारबोसा पुर्तगाल, ये आप देखेंगे कि 1515-16 में आया था कृष्णदेव राय के समय में। ठीक है, कर्णिम कर्णिक नामक अयंगर के पास जमीन के क्रय विक्रय से संबंधित समस्त दस्तावेज होते थे। विजयनगर साम्राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत लगान हुआ करता था। भू राजस्व की दर का उपज का एक छठवां भाग लेता था। विवाह कर वर वधु दोनों से लिया जाता था। विधवा से विवाह कर करने वाली कर से मुक्त होती थी। उबली ग्राम में विशेष सेवाओं के बदले दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि को भूधारण पद्धति थी। रत्ते कोड़गी युद्ध में शौर्य का प्रदर्शन करने वाले मृत लोगों के परिवारों को दी जाने वाली भूमि थी। कट्टगी ये ब्राह्मण मंदिर बड़ी भूस्वामी जो स्वयं कृषि नहीं करते थे, किसानों को पट्टे भूमि देते थे, ऐसे भूमि को कुट्टगी कहा जाता था। बे कृषक मजदूर जो भूमि के क्रय विक्रय के साथ ही हस्तांतरित होते थे उन्हें कूदी कहते थे हम लोग, कूदी। ठीक है, इस समय क्या कहते थे? कूदी कहते थे। विजयनगर का सैन्य विभाग कदाचार कहलाता था और इस विभाग का उच्च अधिकारी दंडनायक या सेनापति होता था। टकसाला विभाग को जौरी खाना कहा जाता था। चिट्टियों की तरह व्यापारी व्यापारी भी निपुण दस्ता दस्तकार वर्ग के लोगों को वीर पंजाल, वीर पंजाल नहीं क्या, वीर पंजाल कहा जाता था। उत्तर भारत से उत्तर भारत से दक्षिण भारत में आकर बसे लोगों को बड़ बड़वा कहते थे। क्या? बड़वा।
और विजयनगर में दास प्रथा प्रचलित थी, मनुष्य मनुष्यों के क्रय विक्रय के बेस हुआ कहा जाता था इसे। और मंदिरों में रहने वाली स्त्रियों को देवदासी कहते थे। इनके आजीविका के लिए भूमि या नियमित वेतन दिया जाता था। विजयनगर राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण की एक विशिष्ट अभिलक्षण हुआ करता। और विजयनगर की मुद्रा पिगोड़ा, बहमनी राज्य की मुद्रा को हूड़ कहते थे। ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये आपकी विजयनगर की कहानी खत्म हो जाती है।
अब आता है आपका बहमनी राज्य। और अगर हम लोग बहमनी राज्य के बारे में बात करना शुरू करें तो आप देखेंगे कि मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में, ये बात है तेरह सौ सैंतालीस की, हसन गंगू ने बहमनी राज्य की स्थापना की हुई थी। तो अगर आपसे पूछे कि बहमनी राज्य की स्थापना किसने की थी, हसन गंगू ने। कब की थी? तेरह सौ सैंतालीस में। वह अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से सिंहासन पर बैठा और गुलबर्गा को अपनी राजधानी इसने बनाया था। और इसकी राजभाषा थी मराठी। क्या थी? मराठी। और इसने सम्राट अपने साम्राज्य को चार प्रांतों में बांटा था, गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर में। इसकी अगर हम लोग मौत की बात करें यानी कि डेथ की बात करें तो 11 फरवरी तेरह सौ अंठावन को इसकी डेथ हो गई थी। और अलाउद्दीन हसन के पश्चात उसका पुत्र मोहम्मद शाह प्रथम सुल्तान बनता है। और इसके काल में सबसे पहले बारूद का प्रयोग बुक्का के विरुद्ध हुआ था। तो ये बात जरूर याद रखिएगा कि सबसे पहले बारूद का प्रयोग किसने किया था? ये था मोहम्मद प्रथम सुल्तान, इसके काल में ही सबसे पहले बारूद का प्रयोग किया गया था। और यहाँ बहमनी वंश के प्रमुख शासक दिए गए, जैसे मोहम्मद शाह फर्स्ट हो गया, ये तेरह सौ अंठावन से तेरह सौ पचहत्तर तक रहता है। अलाउद्दीन मोहम्मद मुजाहिद शाह, ये आप देखेंगे तेरह सौ पचहत्तर से अठहत्तर तक रहता है। दाऊद प्रथम, दाऊद प्रथम ये तेरह सौ अठहत्तर में आता है। मोहम्मद शाह द्वितीय तेरह सौ अठहत्तर से तेरह सौ संतानवे तक रहता है। ताज उद्दीन फिरोज ये तेरह सौ संतानवे से चौदह सौ बाईस तक रहता है। शहाबुद्दीन अहमद फर्स्ट ये चौदह सौ बाईस से चौदह सौ छत्तीस तक रहता है। अलाउद्दीन अहमद सेकंड ये चौदह सौ छत्तीस से चौदह सौ अंठावन तक रहता है। शमसुद्दीन मोहम्मद तृतीय ये चौदह सौ तिरसठ से लेकर चौदह सौ बयासी तक रहता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके शासकों को क्रम से। भीमा नदी के तट पर फिरोजाबाद की स्थापना ताज उद्दीन फिरोज ने की थी। अगर आपसे पूछे कि फिरोजाबाद भीमा नदी के तट पर बसा हुआ है, इसकी स्थापना किसने की थी? ताजुद्दीन फिरोज ने। और फिरोज खागुली खागुलकी को प्रोत्साहित प्रोत्साहन देता था और उसने दौलताबाद के पास एक वैधशाला भी बनवाई थी। और फरिश्ता के अनुसार अगर हम लोग बात माने तो फिरोज फारसी, अरबी और तुर्की के अतिरिक्त तेलुगु, कन्नड़ और मराठी भाषा का भी ज्ञान रखता था। और आप देखिए कई भाषाएं सीखना अच्छी भी बात है।
फिरोज शाह बहमनी का सबसे बड़ा कार्य प्रशासन में बड़े स्तर पर हिंदुओं को सम्मिलित करना था। चोल और दभोल इसके समय प्रमुख बंदरगाह भी हुआ करते थे। शिहाबुद्दीन अहमद प्रथम ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से हटाकर बीदर में स्थापित की थी और इसने बीदर का नया नया नाम क्या रखा था? मोहम्मदाबाद, ठीक है। और मोहम्मद अगर तृतीय की बात करें तो किस शासनकाल में ख्वाजा जहां जहां की उपाधि महमूद महमूद ने ए, आपका ईरान का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। ऐसे जैसे महमूद गवान, इसने क्या किया था? मोहम्मद तृतीय के शासनकाल में ख्वाजा जहां की उपाधि से महमूद गवान को ईरान को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था, ईरान को, ठीक है। और मोहम्मद तृतीय के आदेश पर चौदह सौ बयासी में सत्तर वर्ष की अवस्था में महमूद गवा को फांसी भी दे दी गई थी। और यहाँ प्रांतपति और तरफदार के विशेष केंद्र भी हैं, प्रांत तरफ और विशेष विरुद्ध। तो दौलताबाद मसनद ए आली, बरार को मजलिस ए आली, बीदर को अजाम ए हुमायूं, गुलबर्गा को मालिक नयाब। महबूब गवा ने बीदर में एक महाविद्यालय मदरसा की भी स्थापना की थी और इसका भवन त्रिमंजिला था और इसने एक हजार अध्यापक और विद्यार्थी भी रह सकते थे। उन्हें भोजन और कपड़ा भी राज्य की ओर से मुफ्त फ्री में दिया जाता था। और उन्हें रियाजुल इंसा नाम से महमूद गवा के पत्तों का संग्रह भी किया गया है। देखिए आप समझिए कि आज से आप समझ रहे हैं हजारों साल पहले हमारे देश में आप देखिए कि क्या होता था। ये बात है आप देखिए कि चौदह सौ के आसपास की, यानी कि हजार कहाँ पहुंच पा रहे हैं अपन। आप सोचिए कि तब शिक्षा की फ्री व्यवस्था की गई थी और आप देखिए कि लोगों को जो पढ़ सकें इसलिए आप देखिए उन्हें रहने की व्यवस्था थी, मुफ्त में एक तरह से कपड़ा भोजन सब कुछ उपलब्ध कराया जाता था। और मुझे लगता है कि एक कल्याणकारी राज्य हो या राजा हो उसका एक कर्तव्य भी बनता है। चौदह सौ सत्तर में रूसी यात्री निकेतन बहमनी सम्राट बीदर की यात्रा पर आया था और इस समय बहमनी राज्य का मोहम्मद से थर्ड का शासन था, मोहम्मद तृतीय का। बीजापुर, गुलबर्गा, ताराफ तराफ सबसे महत्वपूर्ण में में शामिल था ये, ठीक है, याद रखिएगा, ये भी याद रखना। कलीम उल्लाह बहमनी वंश का अंतिम शासक हुआ। अगर आपसे पूछे कि बहमनी वंश का अंतिम शासक कौन था तो कलीम उल्लाह। और इसकी मृत्यु के समय समय बहमनी राज्य पांच स्वतंत्र राज्यों में बट गया था और इस स्वतंत्र राज्यों में से संबंधित विवरण इस प्रकार है। देखिए आप लोग इन्हें जरूर याद रखिए, ये राज्य हो गए, वंश हो गए, संस्थापक हो गए और स्थापना। जैसे बीजापुर की अगर हम बात करें तो आदिल शाही इसका वंश, और इसमें देखेंगे यूसुफ आदिल शाह इसके संस्थापक थे।
और चौदह सौ नवासी की बात है। अहमदनगर की बात करें तो निजाम शाही वंश और मलिक अहमद इसके संस्थापक थे, चौदह सौ नब्बे की बात है। बरार की बात करें तो इमाद शाही इसका वंश था और फतेह फतेहुल्लाह इमाद शाह इसका संस्थापक था और ये चौदह सौ नब्बे की बात है। गोलकुंडा कुतुब शाही इसका वंश था और कुल्लू कुतुब शाह पंद्रह सौ बारह की बात है। बीदर की बात करें तो बरीद शाही अमीर इसका वंश था और अमीर अली बरीद इसका संस्थापक था, ये पंद्रह सौ छब्बीस की बात है। मोहम्मद प्रथम के मंत्री सैफुद्दीन गौरी ने केंद्रीय शासन का कार्य कई विभागों में बांटा था। आठ मंत्रियों को नियुक्त किया गया था जो इस तरह है, ये आपके मंत्री हो गए और ये आप देखेंगे विभाग हो गए। जैसे वकील ए सल्तनत दिल्ली के मलिक नवाब के समान था ये। वकील ए कुल ये मंत्रियों के कार्यों का निरीक्षण करता था वकील से को छोड़कर। अमीर ए जुमला ये अर्थ विभाग का अध्यक्ष था। वजीर ए अशरफ ये विदेश नीति और दरबार संबंधी कार्यों का निष्पादन करता था। नाजिर ये वह ये अर्थ विभाग से संबंधित था। पेशवा वकील ए सल्तनत का सहायक होता था। कोतवाल ये नगर का मुख्य पुलिस अधिकारी हुआ करता था। सद ए जहां न्याय विभाग, धर्म और दान विभाग का अध्यक्ष हुआ करता था ये, ठीक है। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। सुल्तान के महल और दरबार की सुरक्षा के लिए विशेष अंगरक्षक सैनिक दल था जिसे साक ए खेल कहा जाता था और यह चार भागों या फिर नौबत में विभाजित होता था जिसके मुख्य अधिकारी सर ए नौबत होते थे। अगर बीजापुर के शासक अली आदिल शाह को सूफी कहते थे और अकबर से पहले उसने अपने दरबार में, में कैथोलिक मिशनरियों को बुलाया था। उसने अपने पुस्तकालय का अध्यक्ष प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान बावन पंडित को बनाया था और उसके उत्तराधिकारी ने उत्तराधिकारियों ने संस्कृत एवं मराठी भाषा को प्रेशर देना प्रेशर देना देना जारी रखा था। प्रेशर, ठीक है, यानी कि एक तरह से आप कह सकते हैं कि क्या होता है, उसे संरक्षण देना। इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को अवला बाबा या फिर गरीबों का दोस्त भी कहा जाता था। उसने किताब नौरस नाम की एक पुस्तक की रचना की थी जिसने जिसमें आप देखेंगे गीतों को विभिन्न रागों में बांधकर प्रस्तुत किया गया था। उसने नौरसपुर नाम से कई नई राजधानी भी बनाई थी और अपने व्यापक दृष्टिकोण के कारण वह जगत गुरु कहलाता था। और उसने विठोबा की उपासना के केंद्र के केंद्र पंडरंगपुर पंढरपुर को भी अनुदान दिया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ पंद्रह सौ इक्यानवे से बानवे में हैदराबाद के भी चार मीनार भी बनवाई थी और इसमें चारों दिशाओं में चार ऊंचे मेहराब जो चौ मंजिली और जिसमें से पिते की ऊंचाई 48 मीटर और हैदराबाद शहर को कुली कुतुब शाह ने ही बसाया था। तो आप समझिए जो हैदराबाद की चार मीनार आप लोग पढ़ते हैं ना, ये किसने बनवाई थी? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने।
और इब्राहिम रोजा और गोल गुंबज बीजापुरी इमारती इमारतों में सबसे प्रसिद्ध है। इब्राहिम रोजा इब्राहिम आदिल शाह का मकबरा है और 1680 में बनाए गए गोल गुंबज का गुंबद इतना विशाल है कि जितना कि आप देखिए विशाल एकल गुंबद कभी नहीं बनवाया गया। और इसने इसके सभी अनुपात संगतिपूर्ण है और चारों कोनों पर बनी ऊंची और गोलाकार मीनारें इसकी छवि को एक संतुलन प्रदान करती है। और कहा जाता है कि मुख्य कक्ष के एक ओर से फुसफुसाहट की आवाज जाए तो उसके दूसरे छोर पर भी सुना जा सकता है। आसानी से कोई बात आप कह सकते हैं कि पहुंचाई जा सकती है। अब आप देखिए स्वतंत्र प्रांतीय राज्य भी हुए। इसमें सबसे पहले जौनपुर को पढ़ लीजिए। जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की थी। जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने अपने भाई जूना खां या फिर मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में करवाई थी। और जौनपुर में स्वतंत्र सरकी राजवंश की स्थापना मलिक सरवर ख्वाजा जहान ने की थी। तो ये भी आप लोग सरकी राजवंश की बात हो रही है। ख्वाजा जहान को मलिक उस सरकपुर का स्वामी की उपाधि तेरह सौ चौरानवे में फिरोज शाह तुगलक के पुत्र सुल्तान महमूद ने दी थी। और जौनपुर के अन्य प्रमुख शासकों की बात करें तो मुबारक शाह ये तेरह सौ निन्यानवे से चौदह सौ दो, शमसुद्दीन इब्राहिम शाह ये चौदह सौ दो से लेकर चौदह सौ छत्तीस, महमूद शाह ये चौदह सौ छत्तीस से इक्यावन और अंतिम शासक हुसैन शाह ये चौदह सौ अंठावन से लेकर पंद्रह सौ, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। और लगभग 75 वर्ष तक स्वतंत्र रहने के बाद जौनपुर पर बहलोल लोदी ने कब्जा कर लिया था। बाद में सरकी शासन के अंतर्गत विशेष विशेषकर इब्राहिम शाह के समय जौनपुर में साहित्य और स्थापत्य कला के क्षेत्र में हुए विकास के कारण जौनपुर को भारत के सिराज के नाम से भी आप लोग जानते हैं। भारत के सिराज के नाम से किसे जानते हैं? जौनपुर को। और याद रखिए जौनपुर को किस लिए जानते हैं, क्योंकि आप देखिए कि जो जौनपुर में साहित्य और स्थापत्य के क्षेत्र में जो विकास हुआ था उसके कारण। अटाला देवी की मस्जिद का निर्माण 1408 में सरकी सुल्तान इब्राहिम शाह द्वारा करवाया गया था, अटाला देवी का की मस्जिद का, ठीक है। अटाला देवी की मस्जिद का निर्माण कन्नौज के राजा विजय चंद द्वारा निर्मित अटाला देवी के मंदिर को तोड़कर किया गया था। अटाला देवी का मंदिर पहले हुआ करता था, उसे तोड़कर आप देखिए अटाला देवी मस्जिद कर दिया गया था। जामा मस्जिद का निर्माण 1470 में हुसैन शाह सरकी के द्वारा किया गया था और पी वर्धन नामक सूफी संत इस काल का एक महान संगीतकार था। और झंझरी मस्जिद 1430 में इब्राहिम सरकी के द्वारा लाल दरवाजा मस्जिद का निर्माण मोहम्मद शाह के द्वारा 1450 ईस्वी में किया गया था, ठीक है। और कश्मीर की अगर हम लोग बात करें किसकी? कश्मीर की। फिर आपका कश्मीर राज्य आता है एक। और सु, सुहादेव नामक एक हिंदू ने 1301 में कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना की थी। किसकी? हिंदू राज्य की। और तेरह सौ उनतालीस से चालीस में कश्मीर में शाह मीर के द्वारा प्रथम मुस्लिम वंश की स्थापना की गई थी। और कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक अगर हम लोग बात करें तो शाह मीर था, जो शमसुद्दीन शाह की मीर के नाम से गद्दी पर बैठा था। इसने अपनी राजधानी इंदकोट में स्थापित की थी और अलाउद्दीन ने राजधानी इंदकोट से हटाकर अलाउद्दीनपुर श्रीनगर में स्थापित की थी। हिंदी मंद अगर हिंदू मंदिरों और मूर्तियों को तोड़ने के कारण सुल्तान सिकंदर शाह तेरह सौ नवासी से लेकर चौदह सौ तेरह को बुत सीकन कहा गया है। क्या कहा गया? बुत सीकन। और 1420 में जैन उल आबदीन सिंहासन पर बैठा था और इसकी धार्मिक सहिष्णुता का कारण इसे कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। अगर आपसे पूछे कि कश्मीर का अकबर किसे कहते हैं तो जैन उल अबादीन को, ठीक है। और इसने जजिया हटा लिया था और जो गो गौवध निषिद्ध कर दिया था, यानी कि गऊ, ठीक है, हत्या। और सती प्रथा पर से प्रतिबंध हटा दिया था इसने। जैन उल अबादीन के प्रशासन में अनेक हिंदुओं को ऊंचे पद भी दिए गए थे और श्री भट्ट उसका न्याय मंत्री हुआ करता था और दरबारी चिकित्सक था। वुलर झील स्थित जैना लंका इसके काल की अभियांत्रिकी उन्नति का उत्कृष्ट नमूना माना जाता है। जैन उल अबादीन फारसी, संस्कृत, कश्मीरी, तिब्बती आदि भाषाओं का ज्ञाता भी था। इसने महाभारत और राजतरंगी को फारसी में अनुवाद भी किया था, फारसी भाषा में, ठीक है। फिर आप देखेंगे बंगाल है। बंगाल में अगर आप देखें तो इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था और गयासुद्दीन तुगलक ने बंगाल को तीन भागों में विभाजित किया था, एक लखनौती उत्तरी बंगाल, सोनार गांव पूर्वी बंगाल और सतगांव दक्षिणी बंगाल। और 1345 में हाजी इल, इलियास बंगाल के विभाजन को समाप्त कर शमसुद्दीन इलियास शाह के नाम से बंगाल का शासक बना था। पांडुआ में अदीना मस्जिद का निर्माण तेरह सौ चौसठ में सुल्तान सिकंदर शाह ने करवाया था। कहाँ? पांडुआ में। बंगाल का शासक गयासुद्दीन आजम शाह तेरह सौ नवासी से चौदह सौ नौ अपनी न्याय प्रियता के लिए प्रसिद्ध था। अलाउद्दीन हुसैन शाह चौदह सौ तिरानवे से पंद्रह सौ अठारह तक रहा, ने राजधानी को पंडुआ से गौंड कर दिया था, स्थानांतरित हटा के गौंड लाया था। महाप्रभु चैतन्य अलाउद्दीन के समकालीन माने जाते हैं और अलाउद्दीन ने सत्यपीर नामक आंदोलन की शुरू की थी। किसकी? सत्यपीर की। और मालाधर बसु ने अलाउद्दीन के शासनकाल में श्री कृष्ण विजय की रचना कर गुण राज खान की उपाधि धारण की हुई थी और इनके बेटे को सत्यराज खान की उपाधि दी गई थी। नसरुद्दीन नुसरत शाह ने गौंड में बाड़ा सोना और कदम रसूल मस्जिद का निर्माण भी करवाया हुआ था, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं।
फिर आता है आपका मालवा। दिलावर खान ने 1401 में मालवा को स्वतंत्र किया था। कब? ये बात है आपकी तेरह सौ, चौदह सौ एक की। कब की? 1401 की। और दिलावर खां का पुत्र अलब खां होशंगा होशंग शाह की उपाधि धारण कर 1405 में मालवा का शासक बन गया था। इसने अपनी राजधानी को धारा से मांडू कर ली थी। मध्य प्रदेश में अभी आजकल आप लोग इतिहास में पढ़ते होंगे इसे। मालवा में खिलजी वंश की स्थापना महमूद शाह ने की थी। किसने? महमूद शाह ने। गुजरात के शासक बहादुर शाह ने महमूद शाह द्वितीय को युद्ध में परास्त कर उसकी हत्या कर मालवा को गुजरात में मिला लिया था। मांडू के लिए हिडोला भवन या फिर दरबार हॉल का निर्माण होशंग शाह ने करवाया था। इसके लिए में सर्वाधिक महत्वपूर्ण दिल्ली दरवाजा है, ठीक है। और बहादुर, बाज बहादुर एवं रूपमती का महल निर्माण सुल्तान नसरुद्दीन शाह द्वारा करवाया गया था। बाज बहादुर और रूपमती का महल। जहाज महल का निर्माण आप देखेंगे गयासुद्दीन खिलजी ने मांडू में करवाया था। कुस्क महल को महमूद खिलजी ने फतेहाबाद नामक स्थान पर बनवाया था। तो ये मालवा की बात हो गई। फिर आप देखेंगे गुजरात की अगर बात करें हम लोग तो गुजरात के शासक राजा कर्ण को पराजित कर अलाउद्दीन ने इसे बारह सौ संतानवे में इसे दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। और ग्यारह तेरह सौ इक्यानवे में मोहम्मद शाह तुगलक द्वारा नियुक्त गुजरात का सूबेदार जफर खान ने सुल्तान मुजफ्फर शाह की उपाधि ग्रहण कर 1407 में गुजरात का स्वतंत्र सुल्तान बन गया था। गुजरात के प्रमुख शासकों की बात करें तो अहमद शाह ये 1411 से बावन तक रहा। महमूद शाह बेगड़ा ये चौदह सौ अंठावन से पंद्रह सौ पाँच ग्यारह तक, बहादुर शाह ये पंद्रह सौ छब्बीस से पंद्रह सौ सैंतीस तक। तो ये गुजरात के प्रमुख शासक हो गए। अहमद शाह ने आसावल के निकट साबरमती नदी के किनारे अहमदाबाद नामक नगर बसाया था और पाटन से राजधानी हटाकर अहमदाबाद को राजधानी बनाया था। गुजरात का सबसे प्रसिद्ध शासक अगर हम लोग पूछें तो महमूद बेगड़ा था और महमूद बेगड़ा ने गिरनार के निकट मुस्तफाबाद नामक नगर और चंपानेर के निकट मोहम्मदाबाद नगर बसाया था। तो ये भी आप लोग महमूद बेगड़ा ने, ठीक है। फिर आप देखेंगे मेवाड़ आ जाता है। अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी ने तेरह सौ तेरह सौ तीन में मेवाड़ के गुहिलोत राजवंश, गहलोत नहीं, गुहिलोत राजवंश के रतन सिंह को पराजित कर मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। गुहिलोत वंश की एक शाखा सिसोदिया वंश के हम हमीर देव ने मोहम्मद तुगलक को हराकर पूरे मेवाड़ को स्वतंत्र कर लिया था। राणा कुंभा ने 1448 में चित्तौड़ में एक विजय स्तंभ की स्थापना की थी। खानवा का युद्ध 1527 में राणा सागर और बाबर के बीच हुआ था, जिसमें बाबर विजयी हुआ था। 1576 में अगर आप देखें तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ राणा प्रताप और अकबर के बीच, जिसमें अकबर विजयी हुआ। मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़गढ़ थी। जहांगीर में मेवाड़ को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। फिर आप देखेंगे खानदेश आता है। तुगलक वंश के पतन के समय फिरोज शाह तुगलक के सूबेदार मलिक अहमद राजा फारूकी ने नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच तेरह सौ बयासी में खानदेश की स्थापना की थी। खानदेश की राजधानी अगर बात करें तो बुरहानपुर थी और इसका सैनिक मुख्यालय असीरगढ़ था। और 1401 में अकबर ने खानदेश को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था।
तो ये याद रख सकते हैं आप लोग, ठीक है। फिर आप देखेंगे सूफी आंदोलन आता है। क्या आता है? सूफी आंदोलन आता है। जो लोग सूफी संतों से शिष्यता ग्रहण करते थे और उन्हें मुरीद कहा जाता था, यानी कि जो सूफी संत थे उनसे जो शिष्य लेने की, यानी कि शिष्यता ग्रहण करते थे उनकी, उन्हें मुरीद कहा जाता था, यानी कि शिष्य कह सकते हैं आप लोग, शिष्यों को मुरीद कहते थे। और सूफी जिन आश्रमों में निवास करते थे उन्हें खान काहे कहते थे या मठ कहा जाता था। सूफियों के धर्म संघ बासारा, बासारा इस्लामी सिद्धांत के समर्थक और बेसहारा इस्लामी सिद्धांतों से बंधे नहीं थे, ये विभाजित थे दो में, ठीक है। सूफियों के धर्म संघ बासारा और बेसहारा। भारत में चिश्ती और सुहरावर्दी सिलसिले की जड़ें काफी गहरी थी। कैसी थी? गहरी थी। और आगे अगर हम लोग देखें तो इसमें आप देखेंगे कि ख्वाजुद्दीन, ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्ती सिलसिला की शुरुआत की थी। अगर आपसे पूछे कि भारत में चिश्ती सिलसिला की शुरुआत किसने की थी, तो ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती ने। और चिश्ती सिलसिला का मुख्य केंद्र अजमेर ही था। क्या था? अजमेर था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और चिश्ती अगर आप देखें तो चिश्ती सिलसिला के प्रमुख महत्वपूर्ण संत हुए, जिसमें आप देखेंगे ये आपका निजामुद्दीन औलिया हो गया, बाबा फरीद हो गया, बख्तियार काकी हो गया, शेख बुरहानुद्दीन गरीब हो गया। बाबा फरीद बख्तियार काकी के शिष्य थे, बख्तियार काकी के। बाबा फरीद की रचनाएं गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल हैं। और बाबा फरीद के दो महत्वपूर्ण शिष्य थे, एक तो निजामुद्दीन औलिया और दूसरे अलाउद्दीन साबिर। हजरत निजामुद्दीन औलिया ने अपने जीवन काल में दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन दिया था, देखा था किसने? हजरत निजामुद्दीन औलिया ने। इसके प्रमुख शिष्य की बात करें तो आप देखेंगे शेख सलीम, क्या नाम था इसके शिष्यों का? शेख सलीम और अमीर खुसरो, अमीर खुसरो और आप देखेंगे अमीर हसन देहलवी, ठीक है। शेख बुरहानुद्दीन गंगोही ने आप देखेंगे ये 1340 में, कितने? ते गरीब ने, शेख बुरहानुद्दीन गरीब ने 1340 में दक्षिण भारत के क्षेत्र में चिश्ती संप्रदाय की शुरू की थी। किसकी? चिश्ती संप्रदाय की शुरुआत की थी और दौलताबाद, दौलताबाद को मुख्य केंद्र बनाया था इसने, ठीक है। सूफियों के सोहरावर्दी धर्म संघ या फिर आप देखिए सिलसिला की स्थापना शेख सिहाबुद्दीन उमर सोहरावर्दी ने की थी, और किंतु बारह सौ बासठ में इसकी सुदृढ़ संचालन का श्रेय शेख बदरुद्दीन जकारिया को जाता है। इसने सिंध और मुल्तान को मुख्य केंद्र बनाया था। सोहरावर्दी धर्म संघ के अन्य प्रमुख संत की बात करें तो जलालुद्दीन तबरीजी, सैयद सुर्ख जोश, बुरहान आदि हुए। सुहरावर्दी सिलसिला ने राज्य के संरक्षण को स्वीकार किया था और शेख अब्दुल्ला सत्तारी ने सत्तारी सिलसिले की स्थापना की थी और इसका मुख्य बिहार था। क्या था? बिहार था।
ठीक है, और कादरी धर्म संघ की अगर हम बात करें तो कादरी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना सैयद अबू अबुल कादिर अल जिलानी ने बगदाद बगदाद में की थी। और भारत में सिलसिला के प्रवर्तक मोहम्मद गौस थे। इस सिलसिला के अनुयायी गाने बजाने के विरोधी थे। ये लोग शिया मत के विरुद्ध थे। राजकुमार दारा शाहजहां का ज्येष्ठ पुत्र कादिरी सिलसिला के मुल्ला शाह का शिष्य रहा। और नक्शबंदी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना ख्वाजा की अब्दुल्ला ने की थी। भारत में इस सिलसिला की स्थापना ख्वाजा की ख्वाजा बकी बिल्लाल ने की थी। भारत में इसके व्यापक प्रचार का श्रेय बकी बिल्ला के शिष्य अकबर के समकालीन शेख अहमद सरहिंदी को जाता है। फिरदौसी सोहरावर्दी सिलसिला की ही एक शाखा थी जिसका कार्य क्षेत्र बिहार था। इस सिलसिले को शेख शरीफुद्दीन यहाँ ने लोकप्रिय बनाया था और यहाँ ख्वाजा निजामुद्दीन के शिष्य हुआ करते थे। तो ये आपका क्या हो गया, आप देखेंगे तो आपका सूफी आंदोलन खत्म हो जाता है। क्या हो जाता है? सूफी आंदोलन खत्म हो जाता है।
अगर हम लोग भक्ति आंदोलन की बात करें तो आप देखेंगे कि छठी शताब्दी में इस आंदोलन की शुरुआत होती है। और इस आंदोलन की अगर हम लोग शुरुआत की बात करें तो आप देखेंगे जो तमिल वाला क्षेत्र है, इस क्षेत्र से हुई थी, जो कर्नाटक और महाराष्ट्र में फैल गई थी आगे चल के। भक्ति आंदोलन का विकास बारह अलवार वैष्णव संतों और तिरसठ नयनार जो शैव संत थे ना, इन्होंने किया हुआ था। शैव नयनार और वैष्णव अलवार जैनियों और बौद्धों के अपरिग्रह को अस्वीकार करके ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत भक्ति को ही मुक्ति का मार्ग बताया था इन्होंने। इन्होंने आप देखिए कि जो आपका जैन धर्म था या बौद्ध धर्म था, इसके आप परिग्रह को अस्वीकार कर दिया, नकार दिया। उसके बाद इन्होंने कहा कि ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत भक्ति को ही मुक्ति का मार्ग बताया इन्होंने, यानी कि कहने का मतलब है कि स्वर्ग जाने का रास्ता। ठीक है, शैव संत अप्पार ने पल्लव राजा महेंद्र वर्मन को शैव धर्म स्वीकार करवाया था और भक्ति कवि संतों को संत कहा जाता था। और उनके दो समूह थे। प्रथम समूह वैष्णव संत थे जो महाराष्ट्र में लोकप्रिय हुए थे और वे भगवान विठोबा के भक्त हुआ करते थे। विठोबा पंथ के संत और उनके अनुयायी बरकरी या फिर आप देखेंगे तीर्थयात्री, तीर्थयात्री पंथ कहलाते थे, क्योंकि हर वर्ष आप देखेंगे पंढरपुर की तीर्थ यात्रा पर जाते थे। और दूसरा समूह पंजाब और राजस्थान के हिंदी भाषी क्षेत्रों में सक्रिय हुए थे और इसकी निर्गुण भक्ति हर विशेषता से परे भगवान की भक्ति में आस्था थी। निर्गुण भक्ति। भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में रामानंद के द्वारा लाया गया था। एक क्वेश्चन भी पूछ ले आपसे। देखिए इस वैसे तो आप देखिए लूसेंट में हम लोग उन्हीं फैक्ट को देख रहे हैं जिन जिनसे आप देखिए क्वेश्चंस बनने की पूरी संभावना रहती है। और आपसे पूछा जा सकता है कि भक्ति देखिए जो आपका भक्ति आंदोलन है इसे दक्षिण भारत से उत्तर भारत में लाने का श्रेय किसे जाता है, तो रामानंद को। बंगाल में कृष्ण भक्ति की प्रारंभिक प्रतिपादकों में विद्यापति ठाकुर और चंडीदास थे। कौन थे? विद्यापति ठाकुर और चंडीदास।
रामानंद की शिक्षा से दो संप्रदायों का प्रादुर्भाव होता है, सगुण जो कि पुनर्जन्म में विश्वास करते थे और निर्गुण जो भगवान के निराकार रूप को पूजते थे। और सगुण संप्रदाय की सबसे प्रसिद्ध व्याख्याताओं में अगर हम बात करें तो तुलसीदास हो गए, नाभादास हो गए, जैसे राम भक्त और निम्बार्क, वल्लभाचार्य, जैन चेतन, सूरदास, मीराबाई जैसे कृष्ण भक्त थे। मीराबाई तो आप देखिए कृष्ण भगवान से काफी इनका नाम जुड़ा रहेगा। निर्गुण संप्रदाय में सबसे प्रसिद्ध प्रतिनिधि थे कबीर, जिन्हें भावी उत्तर भारतीय पंथों का आध्यात्मिक गुरु भी माना जाता है। कबीर के भी बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। शंकराचार्य अद्वैत दर्शन के विरोध में दक्षिण में वैष्णव संतों द्वारा चार मतों की स्थापना की गई थी। इनके द्वारा दक्षिण में वैष्णव संतों द्वारा स्थापित चार मत अगर आप देखें तो ये हो गया आपका श्री संप्रदाय, ये रामानुजाचार्य, विशिष्टाद्वैतवाद। और ब्रह्मा संप्रदाय की बात करें तो माधवाचार्य और द्वैतवाद। फिर आप देखेंगे रुद्र संप्रदाय, वैष्णव स्वामी, शुद्ध द्वैतवाद। सनकादि संप्रदाय की बात करें तो निम्याक निम्बार्काचार्य और द्वैतावाद, द्वैताद्वैतवाद। ठीक है, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग भक्ति आंदोलन के संतों की बात करें तो आप देखेंगे सबसे पहले नाम आता है रामानुज, किसका? रामानुजाचार्य का, और ग्यारहवीं शताब्दी की बात है। इन्होंने राम को अपना आराध्य माना और इनका जन्म अगर बात करें तो 1017 ईस्वी में हुआ था। कहाँ? मद्रास के निकट पेरुम्बर नामक स्थान पर हुआ था। 1137 में इनकी डेथ हो जाती है और रामानुज ने वेदांत में प्रशिक्षण अपने गुरु कांचीरम कांचीपुरम के यादव प्रकाश से प्राप्त की हुई थी। फिर आप देखेंगे रामानंद के बारे में पढ़ते हैं। रामानंद का जन्म होता है प्रयाग में और इनकी शिक्षा प्रयाग और वाराणसी में होती है। इन्होंने अपने अपना संप्रदाय सभी जातियों के लिए खोल दिया था और रामानुज की भांति इन्होंने भी भक्ति को मोक्ष का एकमात्र साधन स्वीकारा था। इन्होंने मर्यादा पुरुषोत्तम राम और सीता की आराधना को समाज के समक्ष रखा था और रामानंद के बारह शिष्यों में दो स्त्रियां पद्मावती और सुरसरी थी और इनके प्रमुख शिष्य थे रैदास हरिजन थे, आप समझ रहे हैं, निचली जाति से आते थे। कबीर, जुलाहा, धन्ना जाट, सेना नाई, पीपा राजपूत और सदना एक कसाई से आते थे। फिर आप देखेंगे कबीर आते हैं। कबीर का जन्म अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे 1440 में होता है और इनके जन्म से डेट जो है 1440 से विवादास्पद है। वाराणसी में एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से लोक स्रोतियों के अनुसार ऐसा माना जाता है और लो, लोक लज्जा से के भय से उन उसने नवजात शिशु को वाराणसी में लहर तारा के पास एक तालाब के समीप छोड़ दिया था, जहां से आप देखेंगे जुलाहा जुलाहा नीरू और उसकी पत्नी नीमा इस नवजात शिशु को अपने घर लाती है। इस बालक का नाम कबीर रख दिया जाता है। कबीर की शादी लोई से हुई है। उनके दो बच्चे हुए। उनकी जिंदगी आम ग्रस्त जैसी ही थी। इन्होंने राम, रहीम और हजरत अल्लाह आदि को एक ईश्वर के रूप में माना था इन्होंने। और इन्होंने जाति प्रथा, धार्मिक कर्मकांड, बाह्य आडंबर, मूर्ति पूजा, जप तप, अवतारवाद आदि का इसका सबका घोर विरोध किया इन्होंने।
और एकेश्वर में आस्था व्यक्त की और निराकार ब्रह्मा की उपासना को इन्होंने महत्व दिया। निर्गुण भक्ति धारा से जुड़े कबीर ऐसे व्यक्ति, प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने संत होने के बाद भी पूर्णतः गृहस्थ जीवन का निर्वाह किया। इनके अनुयायी कबीर पंथी कहलाए। क्या कहलाए? कबीर पंथी कहलाए। और कबीर के उपदेश शब्द सिखों के आदि ग्रंथ में संग्रहित थे। और कबीर की वाणी का संग्रह बीजक शिष्य धर्मदास द्वारा संकलित नाम से प्रसिद्ध है। किसके द्वारा? शिष्य धर्मदास द्वारा संकलित की गई थी, बीजक के नाम से ये पिछक प्रसिद्ध है। बीजक में तीन भाग हैं, रमैनी, शब्द और साखी। उनकी भाषा को सधुक सधुक्कड़ी कहा गया है। और इसमें ब्रज भाषा हो गई, अवधी हो गई, राजस्थानी भाषा हो गई, इसके इन सभी के शब्द लिए गए हैं। और कबीरदास की अगर मौत की बात करें तो 1510 में मगहर में इनकी डेथ हो जाती है। और कहते हैं कि जो मगहर में मरता है उसे स्वर्ग नहीं मिलता है, और इसीलिए आप देखिए इन्होंने मगहर को चुना था। कबीर सुल्तान सिकंदर लोधी के समकालीन थे। जिस समय आप देखिए सिकंदर लोधी था ना, उसी समय आप देखेंगे कबीर कबीर भी हुए। फिर आते हैं गुरु नानक, और सिखों के काफ़ी अच्छे आप देखिए सिख धर्म के पवित्र गुरु भी एक तरह से आप देखिए इन्हें सिख धर्म में ज़्यादा मानते हैं इन्हें। गुरु नानक का जन्म होता है चौदह सौ उनहत्तर में अविभाजित पंजाब के रावी नदी के तट पर स्थित तलवंडी नामक इस ग्राम में हुआ था, जो अब आप देखेंगे ननकाना साहिब के नाम से विख्यात है। और उनकी माता का नाम अगर हम लोग बात करें तो तृप्ता देवी और पिता का नाम था मेहता कालूराम, जो पटवारी थे। बटाला के मूल रा, राज खत्री की बेटी सुलक्ष्मी से उनका विवाह होता है और जिससे उन्हें दो पुत्र और दो पुत्रियां हुई। उन्होंने देश का पांच बार चक्कर लगाया था और जिसे उदा उदासीस कहा जाता है। उन्होंने कीर्तनों के माध्यम से उपदेश दिए और वे काव्य रचना करते थे और रबाब के संगीत के साथ गाया करते थे। कौन? गुरु नानक साहब, सिखों के गुरु गुरु नानक साहब। वैसे तो आप देखिए सभी धर्म के लोग इन्हें मानते हैं वैसे, लेकिन अगर हम लोग प्रसिद्धि की बात करें तो आप देखेंगे ज़्यादा इसमें जैन धर्म में माने जाते हैं। सारंगी उनका स्वामी भक्त शिष्य मर्दाना बजाया करता था। अपने जीवन के अंतिम क्षणों में उन्होंने रावी नदी के किनारे करतारपुर में अपना डेरा मठ स्थापित किया था। अपने जीवन काल में ही उन्होंने आध्यात्मिक आधार पर अपने पुत्रों की जगह अपने शिष्य भाई लहना अंगद को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया था और इनकी मृत्यु 1538 ईस्वी में करतारपुर में हुई थी। नानक ने सिख धर्म की स्थापना की थी और नानक सूफी सूफी बाबा सूफी संत बाबा फरीद से काफी प्रभावित थे, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे चैतन्य स्वामी, और चैतन्य अगर क्या बात करें जन्म की तो 1486 में नवदीप बंगाल के मायापुर गांव में इनका जन्म हुआ।
और इनके पिता का नाम जगन्नाथ मिश्र और माता का नाम था सची देवी। और पाठशाला में चैतन्य को निमाई पंडित या फिर गौरांग कहा गया। और चैतन्य का वास्तविक नाम विश्वम्भर था और इन्होंने गौसाई संघ की स्थापना की थी और साथ ही संकीर्तन प्रथा को जन्म दिया था। और इनके दार्शनिक सिद्धांत को अचिंत भेदा भेदा भे, भेदाभेदवाद के नाम से जाना जाता है। और 1510 में केशव भारती नामक सन्यासी ने चैतन्य को सन्यास की दीक्षा दी थी और सन्यासी बनने के बाद बंगाल छोड़कर पूरी उड़ीसा चले गए थे और जहां उन्होंने दो दशक तक भगवान जगन्नाथ की उपासना की। और अंत में आप देखेंगे 1533 में, कब? 1533 में इनकी डेथ हो जाती है। कब? 1533 में इनकी क्या हो जाती है? डेथ हो जाती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे श्री मदवल्लभाचार्य आते हैं और श्री मदवल मदवल्लभाचार्य का जन्म होता है चौदह सौ उन्यासी में, चंपारण वाराणसी में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम लक्ष्मण भट्ट और माता का नाम था यल यल्लम गरु, ठीक है। इनका विवाह हुआ महालक्ष्मी के साथ और इनके दो पुत्र थे, एक तो गोपीनाथ, इनका जन्म पंद्रह सौ ग्यारह में हुआ था और विट्ठलनाथ, इनका जन्म पंद्रह सौ सोलह में हुआ था। इन्होंने गंगा यमुना संगम के समीप अरेल नामक स्थान पर अपना निवास स्थान बनाया था और वल्लभाचार्य ने भक्ति साधना पर विशेष जोर दिया। और आप देखेंगे इन्होंने भक्ति को मोक्ष का साधन बताया था और इनके भक्ति मार्ग को पुष्टि मार्ग कहते हैं। सूरदास वल्लभाचार्य के शिष्य थे। जो सूरदास आप लोग सुनते हैं ना, ये वल्लभाचार्य के ही शिष्य थे। विट्ठल नाथ को अकबर ने गोकुल और जैतपुरा की जागीर प्रदान की थी इनके किसे बेटे को। फिर आप लोग गोस्वामी तुलसीदास का नाम भी काफी सुनते हैं। इनका जन्म होता है उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राजापुर गांव में 1532 में हुआ था। इन्होंने रामचरितमानस की रचना की। इनकी डेथ हुई थी 1623 में। और तुलसीदास मुगल शासक अकबर और मेवाड़ के शासक राणा प्रताप के समकालीन थे। जिस समय अकबर का शासन था, राणा प्रताप, महाराणा प्रताप का शासन था, उसी समय इनका, उसी आसपास इनका जीवन काल रहा है। फिर आप देखेंगे धन्ना की बात करें तो धन्ना का जन्म होता है 1415 में, एक जाट परिवार में हुआ था। राजपूताना ने बनारस से बनारस आकर ये रामानंद के शिष्य बन गए और कहा जाता है कि इन्होंने भगवान की मूर्ति को हठात भोजन करवाया था, ठीक है। और मीराबाई की अगर बात करें, मीराबाई तो आप सभी जानते हैं। मीराबाई का जन्म होता है चौदह सौ अंठानवे में मेड़ता जिले के चौकारी गांव में होता है। इनके पिता का नाम रतन सिंह राठौर था। इनके बाबा, इनके शादी की बात करें, विवाह की, विवाह इनका 1516 में राणा सागा के बड़े पुत्र और युवराज भोजराज से कर दिया जाता है।
और अपने पति, इनके पति की मृत्यु के उपरांत ये पूर्णतः धर्म परायण जीवन व्यतीत करने लगती हैं और इन्होंने कृष्ण की उपासना प्रेमी और पति के रूप में की और इनके भक्ति गीत मुख्यतः ब्रज भाषा और आंशिक रूप से राजधानी में, राजस्थानी में लिखे गए और इनकी कुछ कविताएं राजस्थानी में भी है और इनकी मृत्यु होती है 1546 में द्वारका में हो गई थी। फिर आप देखते हैं रैदास का नाम आता है। ये जाति से चमार जाति के थे, बनारस के रहने वाले थे। ये रामानंद के बारह शिष्यों में से एक थे। इनके पिता का नाम रघु और माता का नाम घुरबिनिया था। ये जूता बनाकर जीविका अपना जीवन चलाते थे और इन्होंने रायदासी संप्रदाय की स्थापना की थी। तो रैदास के बारे में भी याद रखिएगा। फिर नाम आता है दादू दादू दयाल। ये कबीर के अनुयायी थे और इनका जन्म 1544 में अहमदाबाद में हुआ था। इनका संबंध धुनिया जाति से था। सांवर ने आकर इन्होंने ब्रह्मा संप्रदाय की स्थापना की थी और अकबर ने धार्मिक चर्चा के लिए इन्हें एक बार फतेहपुर सीकरी भी बुलवाया था। इन्होंने निपथ नामक आंदोलन की शुरुआत भी की थी। इनकी मृत्यु 1603 में हो गई थी। सुंदरदास दादू के शिष्य थे। शंकर सुंदरदास दादू के शिष्य थे। शंकर देव की बात करें तो इनका चौदह सौ उनचास से पंद्रह सौ उनहत्तर तक जीवन रहता है। इन्होंने भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार असम में किया था। ये चैतन्य के समकालीन थे, चैतन्य के समकालीन थे। तो ये आपका भक्ति आंदोलन भी हो गया। आप चलते हैं हम लोग मुगल साम्राज्य की बात करते हैं। किसकी? मुगल साम्राज्य की। और आप सभी जानते हैं कि सबसे पहले यही क्वेश्चन पूछ लेता है कि मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो बाबर। बाबर एवं उत्तरवर्ती मुगल शासक तुर्क और सुन्नी मुसलमान थे। बाबर ने मुगल वंश की स्थापना के साथ ही पद पादशाही की स्थापना की थी और जिसके तहत शासक को बादशाह कहा जाता था। वैसे आप देखिए सिया सुन्नी आप लोग देखते होंगे, मुस्लिमों में भी एक तरह से आप देखिए धर्म अलग अलग होता है, जाति प्रथा, तो आप समझ सकते हैं कि इनों में भी होता है और हिंदू धर्म में भी होता है। हिंदू धर्म में तो आप सभी जानते हैं कि किस तरह से होता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बाबर की। बाबर की अगर हम लोग समय की बात करें तो 1526 से 1530 इसका शासन रहता है। और बाबर का जन्म फरवरी चौदह सौ तिरासी में होता है और इसके पिता उमर शेख मिर्जा फरगना नामक छोटे से राज्य के शासक हुआ करते थे। बाबर फरगना की गद्दी पर 8 जून चौदह सौ चौरानवे में बैठता है। बाबर ने 1507 में बादशाह की उपाधि धारण की और जिसे अब तक किसी तैमूर शासक ने धारण नहीं की थी। बाबर के चार पुत्र थे, हुमायूं, कामरान, अस्करी और हिंदाल। आप लोगों ने हुमायूं का नाम तो काफी बार सुना होगा। बाबर ने भारत पर पांच बार आक्रमण किया था और बाबर भारत पर के विरुद्ध किया गया प्रथम अभियान था 1519 में यूसुफ जाई जाति के विरुद्ध था। ये जरूर याद रखिएगा। आप लोग क्या करते हैं कि 1526 का जरूर याद रखते हैं और इसे भूल जाते हैं। तो याद रखिए प्रथम अभियान था 1519 का, यूसुफ जाई जो जाति थी ना इसके विरुद्ध हुआ था। इस अभियान में बाबर ने बाजौर और भेरा को अपने अधिकार में कर लिया था। पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने पहली बार तोगलमा युद्ध नीति और तो, तोपखाने का प्रयोग किया था। उस्ताद अली और मुस्तफ़ा बाबर के दो प्रसिद्ध निशानेबाज थे जिन्होंने पानीपत के प्रथम युद्ध में भाग लिया था। और आप देखिए इसी कारण आप देखिए सकते हैं कि भारत में जो भी आप देखिए इब्राहिम लोदी था, इसे हराया गया था इसके द्वारा। तो बाबर के द्वारा लड़े गए कुछ युद्ध हैं, इन युद्ध को जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन आ जाता है आपका स्टेट PCS सिविल सर्विस में क्रम से लगाने के लिए आ जाता है। तो सबसे पहले आप देखेंगे पानीपत का युद्ध, ये आप देखेंगे 21 अप्रैल 1526 में होता है इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। लेकिन याद रखिए इसमें बाबर विजयी होता है, इब्राहिम लोदी मारा जाता है। फिर आप देखेंगे खानवा का युद्ध होता है, ये 17 मार्च 1527 में राणा सागा और बाबर के बीच होता है, इसमें भी आप देखेंगे बाबर विजयी होता है। चंदेरी का युद्ध ये आप देखेंगे उन-, 29 जनवरी 1528 में होता है, मेदिनी राय और बाबर के बीच, बाबर इसमें विजयी होता है। घाघरा का युद्ध 6 मई उन-, 1529 में होता है, अफगानों और बाबर के बीच होता है, इसमें आप देखेंगे कि बाबर विजयी होता है। और इसे रखने की एक ट्रिक भी आप लोग बना लेते हैं, पानी पी खाना खा चल घर, यानी कि पानी से आप देखिए पानी पी से पानीपत का युद्ध हो गया। और ये आप देखेंगे 1526 में इब्राहिम और बाबर के बीच होता है, बाबर इसमें जीत हासिल करता है। खाना खा तो इससे खानवा का युद्ध होता हो जाता है। और इस आप देखेंगे 1527 में होता है राणा सागा और बाबर के बीच, बाबर इसमें विजयी होता है, जीतता है। चल घर चा से चंदेरी हो गया युद्ध। और ये आप देखेंगे 1528 में हो जाता है मेदिनी राय और बाबर के बीच, बाबर इसमें विजयी होता है। घर घाघरा हो जाता है। और 29 में होता है 1500 अफगानों और बाबर के बीच, लेकिन इसमें भी बाबर विजयी होता है। तो इसी क्रम से आप लोग किसी भी तरह से याद रख सकते हैं। और मैं देखिए ज़्यादातर ट्रैकों पर भरोसा नहीं करता हूँ, सीधी बात, बड़े हिसाब से आप लोग पढ़िए और बिंदास, क्योंकि ट्रैक कभी भी फेल हो सकती है। अगर आप लोगों को अच्छी लगती है तो आप लोगों को रोक नहीं सकते हैं, आप लोग बिंदास बनाइए, आप लोग पढ़िए, आप लोग याद रख सकते हैं तो मुझे और खुशी है। ठीक है, इब्राहिम लोदी मध्यकाल का प्रथम शासक था जो युद्ध स्थल में मारा गया था, और इसके साथ उसका मित्र ग्वालियर के राजा विक्रमजीत भी युद्ध स्थल में मारे गए थे। ठीक है, हुमायूं ने कोहिनूर हीरा ग्वालियर के दिवंगत राजा विक्रमजीत के परिवार से प्राप्त किया था। कोहिनूर का हीरा आप लोगों ने सुना होगा। बाबर को अपनी उदारता के लिए कलंदर की उपाधि दी गई थी, कलंदर की। बाबर ने मुसलमानों को तमगा नामक कर से मुक्त कर दिया था और खानवा युद्ध में बाबर ने राणा सागा के खिलाफ जिहाद का नारा दिया था। युद्ध में विजय के बाद गाजी की उपाधि भी इसने धारण की हुई थी। 30 जनवरी 1528 में आप देखेंगे जहर दे, दे देने के कारण राणा सांगा की डेथ हो गई थी। बाबर ने बंगाल के शासक नुसरत शाह के साथ 6 मई 1529 को एक दूसरे दूसरे की संप्रभुता का सम्मान करने का वादा करते हुए एक संधि की थी, जिसके अनुसार नुसरत शाह ने अफगान विद्रोहियों की शरण देने से देने का शरण ना देने का वचन दिया हुआ था। करीब 48 वर्ष की आयु में 26 दिसंबर 1530 में आगरा में बाबर की डेथ हो जाती है। कहाँ? आगरा में।
और प्रारंभ में बाबर के सबको आगरा के आराम आराम बाग में दफनाया गया था। बाद में आप देखेंगे काबुल में उस, उसके द्वारा चुने गए स्थान पर उसे दफनाया गया था। बाबर की मातृभाषा की बात करें तो तुर्की थी, लेकिन वह अरबी और फारसी का भी अच्छा ज्ञाता था। भाषाएं देखिए जानना चाहिए जितनी अधिक हो सकते हैं। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा तुर्की में लिखी और जिसका अनुवाद बाद में फारसी भाषा में अब्दुल क्या अब्दुल रहीम खान खाना ने किया था। अपनी आत्मकथा में बाबर ने औपचारिक बागों की योजनाओं और उनके बनाने में अपनी रुचि का वर्णन किया। अकबर ये बाग दीवार से घिरे होते थे और कृत्रिम नहरों द्वारा चार भागों में विभाजित आयताकार आयाते में अहाते में स्थित थे और चार समान हिस्सों में बटे होने के कारण ये चार बाग कहलाते थे। चार बाग कहलाते थे। चार बाग बनाने की परंपरा की शुरुआत भी अकबर के समय में ही हुई, ये भी आप लोग याद रखिएगा। किसके? अकबर के समय में होती है। आगे चलते हम लोग, चलना चाहिए। बाबर को मुबैयान नामक पद्य शैली का जन्मदाता भी माना जाता है। बाबर प्रसिद्ध नक्शबंदी सूफी ख्वाजा अब्दुल्ला अहरार का अनुयायी था। बाबर का उत्तराधिकारी हुमायूं होता है। इसके चार बेटे थे, लेकिन आप देखिए कि कौन उत्तराधिकारी बनता है, हुमायूं बनता है। हुमायूं के शासनकाल की बात करें तो 1530 से 1556 तक रहता है। नसरुद्दीन हुमायूं 29 दिसंबर 1530 में आगरा में आप देखेंगे 23 वर्ष की अवस्था में सिंहासन पर बैठ जाता है। और गद्दी पर बैठने से पहले हुमायूं बदख्शां का सूबेदार हुआ करता था। कहाँ का? बदख्शां का। और अपने पिता के निर्देश अनुसार हुमायूं ने अपने राज्य का बंटवारा अपने भाइयों में कर दिया था। इसमें कामरान को का, कामरान को काबुल और कंधार, मिर्जा अस्करी को आप देखेंगे संभल, मिर्जा हिंदाल को आप देखेंगे अलवर मेवाड़ की जागीर मिली थी। अपने चचेरे भाई सुलेमान मिर्जा को हुमायूं ने बदख्शां प्रदेश प्रदान किया था। 1533 में हुमायूं ने दीन पनाह नामक नए नगर की स्थापना की थी। किसने? हुमायूं ने। चौसा का युद्ध 25 जून पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में शेर खां और हुमायूं के बीच हुआ था। ये एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था, किसके बीच? शेर खां, शेर खां और हुमायूं के बीच। इस युद्ध में शेर खां विजयी हुआ था। इस युद्ध के बाद आपने देखा होगा शेर खां ने शेर शाह, शेर शाह की पदवी ली थी। शेर शाह को पहले शेर खां कहते थे, यह आप लोगों को याद रखना चाहिए। फिर आप देखेंगे बेल बिलग्राम या फिर कन्नौज का युद्ध, ये आपका 17 मई 1540 में शेर खां और हुमायूं के बीच हुआ था। और इसमें आप देखेंगे इस युद्ध में हुमायूं पराजित हो गया था। शेर खां ने आसानी से आगरा और दिल्ली पर इसमें कब्जा कर लिया था। तो आप समझ सकते हैं क्या हालत रही होगी किसकी, इन्हीं की।
और बिलग्रा बिलग्राम युद्ध के बाद हुमायूं सिंध चला गया और जहां उन्होंने पंद्रह वर्षों तक घुमक्कड़ों के जैसा निर्वासित जीवन जिया था। किसने? हुमायूं ने। और निर्वासन के समय हुमायूं ने हिंदाल के आध्यात्मिक गुरु फारसी वासी सिया मीर बाबा दोस्त उर्फ मीर अली अकबर जामी की पुत्री हमीदा बानो बेगम से 29 अगस्त 1541 में निकाह किया, यानी कि शादी की। और कालांतर में हमीदा से अकबर जैसे महान सम्राट का जन्म हुआ। 1555 में आप देखेंगे हुमायूं ने पंजाब के सूरी शासक सिकंदर को पराजित किया और किया और पुनः दिल्ली की गद्दी पर बैठ गया। और अगर हम हुमायूं के द्वारा लड़े गए चार युद्धों की बात करें तो आप देखेंगे देवरा का 1531 में लड़ा था, चौसा का पंद्रह में, बिल बेल बिलग्राम का 1540 में, सरहिंद का युद्ध इसने 1555 में लड़ा था। एक जनवरी 1556 में को दीन पनाह भवन में स्थित पुस्तकालय में आप देखेंगे शेर मंडल की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुमायूं की डेथ हो जाती है। हुमायूं के बारे में इतिहास का लेन फूल लिखता है कि हुमायूं गिरते पड़ते इस जीवन से मुक्त हो गया और ठीक उसी तरह जिस तरह से तमाम जिंदगी वह गिरते पड़ते चलता रहा। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि उसे राजगद्दी मिलती है, पहले भाइयों से लड़ता रहता है, भाइयों के बीच खटपट होती रहती है। उसके बाद आप देखिए शेर शाह आ जाता है, तो आप समझते हैं कि उसका भटकता रहा वो एक जगह से दूसरी जगह। हुमायूं हुमायूं नामा की रचना की बात करें तो गुलबदन बेगम ने इसकी रचना की थी। हुमायूं ज्योतिष में विश्वास करता था, इसलिए इसने सप्ताह में सातों दिन सात रंग के कपड़े पहनने की नियम बनाए थे। और शेरशाह की बात करें तो फिर आप देखते हैं कि शेरशाह देखिए 1540 से 1545 तक रहता है, लेकिन इसने आप देखिए इतने छोटे से समय में बहुत कुछ किया इसने। सूर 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 साम्राज्य का संस्थापक अफगान वंशीय शेरशाह सूरी था। सूर शब्द सूर साम्राज्य का डॉक्टर के आर कानूनगो के अनुसार अगर हम लोग माने तो हरियाणा प्रांत के नार किसके नारनौर, ये कहाँ पड़ता है बताइए, कुछ गलती ना हो जाए। कहाँ? ये आप देखेंगे नारनौल महेंद्रगढ़ स्थान पर इब्राहिम के पुत्र हसन के घर वर्ष आप देखेंगे 1486 में, कब? 1486 में शेरशाह का जन्म हुआ था हरियाणा में। और परमात्मा शरण का विचार है कि शेरशाह का जन्म 1472 में हुआ था। इसके बचपन का नाम फरीद खां था, तो यह सूर वंश से संबंधित था और इसके पिता हसन खां जौनपुर राज्य के अंतर्गत सासाराम के जमींदार हुआ करते थे। तो जन्म को लेकर भी विवाद चलता रहता है, होते रहने दीजिए, आप लोग बस डेट याद रखिएगा।
क्योंकि उस समय कंप्यूटर थे, थे नहीं कि आप अपना डेट ऑफ बर्थ सही लिख लें। अभी भी आप देखिए कई लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ मालूम नहीं रहती है। जो पंडित जी थे जिन्होंने लिखा था वो पंडित जी नहीं रहे, ऐसा चलता रहता है। डेट ऑफ बर्थ का क्या लेना। फिर आप देखेंगे फरीद ने एक शेर को तलवार के एक ही बार में मार दिया था और जिसके कारण आप देखेंगे एक बहादी बहादुरी से प्रसन्न होकर बिहार के अफगान शासक सुल्तान मोहम्मद बहार, बहार खान लोहानी ने उसे शेर खां की उपाधि दी थी। और शेर शाह बिलग्राम युद्ध 1540 में के बाद दिल्ली की गद्दी पर बैठ गया था। शेर शाह की मृत्यु की मृत्यु आप सभी जानते हैं कि शेर शाह की डेथ कहाँ हुई थी। कलिंजर के किले को जीतने के क्रम में 22 मई 1545 में हो गई थी। कब? 22 मई 1545 में हो गई थी। और मृत्यु के समय आप देखेंगे वह उक्का नाम का उक्का नाम का आग्नेयास्त्र चला रहा था। कलिंजर का शासक शासक कीरत सिंह था। हिंद तथा ईरानी वास्तुकला के समन्वय का प्रथम उदाहरण शेरशाह का मकबरा है, जिसे सासाराम के झील के बीच ऊंचे टीले पर निर्मित करवाया गया। ये क्वेश्चन भी कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि शेरशाह का मकबरा कहाँ है? सासाराम बिहार में, सासाराम बिहार में। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, क्या जाता है याद रखने में। रोहतासगढ़ किला और किलाए कोयना दिल्ली नामक मस्जिद का निर्माण शेरशाह ने ही करवाया था। शेरशाह ने रो, रोहतासगढ़ के दुर्ग एवं कन्नौज के स्थान पर शेरसूर नामक नगर भी बसाया था। शेरशाह का उत्तराधिकारी उसका पुत्र इस्लाम शाह हुआ था। ये जरूर याद रखिए, कई बार क्वेश्चंस में ये भी पूछ लिया गया है। और शेरशाह ने भूमि की माप के लिए 32 अंक वाला अंक वाला सिकंदरी गज और सन की डंडी का प्रयोग किया था। शेरशाह के समय पैदावार का लगभग आप देखेंगे 1 से 3 भाग सरकार लगान के रूप में वसूला करती थी। और इसने 178 ग्रेन चांदी का रुपया और 380 आप देखेंगे ग्रेन तांबे के दाम भी चलवाए थे। का, काबुलियत और पट्टा प्रथा की शुरुआत भी आप देखेंगे शेरशाह ने ही की थी। और शेरशाह ने 1541 में पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया था। इसने ग्रैंड ट्रैंक रोड की मरम्मत भी करवाई थी। डाक प्रथा का प्रचलन शेरशाह के द्वारा ही करवाया गया था। मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह के समकालीन थे, तो ये भी याद रख सकते हैं। फिर देखेंगे अकबर आता है। कौन आता है? अकबर आता है। और अकबर का समय रहता है 1556 से लेकर 1605 तक। कब? 1605 तक। सम्राट अकबर की अगर हम लोग बात की बात करें, जन्म की बात करें, तो आप देखेंगे कि इसका जन्म 15 अक्टूबर 1542 में होता है। और हमीदा बानो बेगम के गर्भ से अमरकोट के राणा 20 साल के महल में हुआ था। अकबर के बचपन का नाम जलाल था।
और याद रखिए, कई बार परीक्षाओं में आपका बचपन के नाम भी पूछ लेता है, तो ये बचपन के नाम भी याद रखा करिएगा। उसका राज्याभिषेक 14 फरवरी 1556 को पंजाब के कालानौर नामक स्थान पर हुआ था। और अकबर के समकालीन शासकों की बात करें कि जिस समय अकबर था उस समय कौन-कौन से शासक थे। रानी एलिजाबेथ, ये आप देखिए इंग्लैंड की शासिका थी, उस समय पंद्रह सौ अंठावन से लेकर 1605 तक रहती हैं। शाह अब्बास, ये आप देखेंगे ईरान का शासक था, 1588 से लेकर छह सौ सोलह सौ उनतीस तक। जार इवान फोर, ये चतुर्थ, बेसिल ए एविच, ये 1530 से 1584 तक रूस का था। जार इवान चतुर्थ Basil Ivanich Ivan the Terrible नाम से कुख्यात था। अकबर के शिक्षक की बात करें तो अब्दुल लतीफ ईरानी विद्वान था ये, ठीक है। और वह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाही गाजी की उपाधि से राज सिंहासन पर बैठा था अकबर। बैरम खां सिया मतावलंबी था, ये मतावलंबी था, वो 1556 से लेकर 1560 तक अकबर का संरक्षण रहा है। वह बदख्शां का, का निवासी था, उसे प्यार से खानी बाबा कहा करते थे। पानीपत की दूसरी लड़ाई आप देखते हैं कि अकबर के समय ही हुई थी, 5 नवंबर 1556 में, और अकबर और हेमू के बीच हुई थी। इस युद्ध में आप देखेंगे अकबर विजयी हुआ था। तो 31 जनवरी 1561 को मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान पाटन नामक स्थान पर मुबारक खां नामक युवक ने बैरम खां की हत्या कर दी थी, तो ये याद रखिएगा। मई पंद्रह सौ बासठ में अकबर ने हरम दल से अपने को पूर्णतः मुक्त कर लिया था। और हल्दी घाटी के युद्ध की बात करें तो ये भी याद रखिएगा 18 जून 1576 में होता है। मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुआ था। इस युद्ध में भी आप देखेंगे अकबर जीत गया था। इस युद्ध में सेना का नेतृत्व मानसिंह और आसफ खान ने किया था। अकबर का सेनापति मानसिंह था, ठीक है, हिंदू था। मानसिंह मंदिर अगर आप लोगों ने देखा होगा, ग्वालियर में आप लोग गए होंगे तो। हल्दी घाटी युद्ध के समय कुंभलगढ़ राणा प्रताप की राजधानी हुआ करती थी। राणा की ओर से इस युद्ध में हाकिम खां सूर के नेतृत्व में एक अफगान फौजी टुकड़ी और भीलों की एक छोटी सी सेना से ने भाग लिया था। तो आप समझ सकते हैं कि हिंदू मुस्लिम का शासक कौन सेनापति था, हिंदू, और हिंदू का सेनापति था मुस्लिम। तो आप समझ सकते हैं कि हमारे देश ने ऐसा भी वक्त देखा है। महाराणा प्रताप की मृत्यु 19 जनवरी पंद्रह सौ संतानवे में एक सख्त एक सख्त धनुष की प्रत्यंचा चढ़ाते समय अंदरूनी चोट लग जाने के कारण हो गई थी। और हल्दी घाटी के युद्ध के बाद राणा प्रताप ने डूंगरपुर के निकट चावंड में नई राजधानी बनाई थी। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था और हाथी का नाम रामप्रसाद था। दीन इलाही धर्म का प्रधान पुरोहित अकबर था। दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम अंतिम हिंदू शासक था बीरबल। और बीरबल अकबर के काफी आप लोगों ने किस्सा सुने होंगे। महेश दास नामक ब्राह्मण को राजा बीरबल की पदवी दी गई थी, जो हमेशा अकबर के साथ रहता था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, महेश दास इनका असली नाम था।
अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हरि विजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि दी थी। अकबर ने शाही दरबार में एक अनुष्ठान के रूप में सूर्य उपासना की शुरू करवाई थी। तो ये भी याद रखिएगा। रखोगे कि नहीं रखोगे बताओ? रखना चाहिए, क्वेश्चंस आते रहते हैं। अगर ना रखना चाहो फिर भी रखना पड़ेगा क्योंकि आपकी मजबूरी है। राजस्व प्राप्ति की जब्ती प्रणाली अकबर के शासनकाल में प्रचलित थी। अकबर के दीवान राजा टोडरमल खत्री जाति ने 1580 में दहसाला बंदोबस्त व्यवस्था लागू की थी। गुजरात विजय के दौरान अकबर सर्वप्रथम पुर्तगालियों से मिला और यहीं उसने सर्वप्रथम समुद्र को देखा था। गुजरात अभियान को इतिहासकार स्मिथ ने संसार के इतिहास का सर्वाधिक द्रुतगामी आक्रमण कहा। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार थे अब्दुल समद और अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतकार हुआ तानसेन। तानसेन समझ रहे हैं? इनसे क्वेश्चन से एक जरूर पूछा जाएगा, अकबर का द्वारा जीते गए प्रदेश, तो सबसे पहले प्रदेश हो गए, शासक हो गए और वर्ष हो गया, मुगल सेनापति कौन था, ठीक है, और इस क्षेत्र का शासक कौन था। तो सबसे पहले आप लोग मालवा चाहिए। बाज बहादुर यहाँ के शासक थे, 1561 की बात है। आदम खां और पीर मोहम्मद ने मोहम्मद मुगल सेनापति थे, इन्होंने जीता था। चुनार का युद्ध अफगानों का शासन था इस पर, 1562 में अब्दुल्ला खां इनका मुगल का सेनापति था अकबर का। आमिर भारमल यहाँ के शासक थे और 1562 की बात है, स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली थी इन्होंने। भारमल ने युद्ध ही नहीं लड़ा था, उन्होंने कहा कि भाई अकबर की हमें स्वीकारता है। मेड़ मेड़ता जयमल थे और 1562 की बात है, इन्होंने सरफुद्दीन जब मुगल शासक थे इनके बीच युद्ध होता है। गोंडवाना की बात करें तो वीर नारायण और दुर्गावती थी यहाँ की, 1564 की बात है। आसफ खान ने इन लोगों को हराया था, ठीक है, और इस पर कब्जा कर लिया था। मेवाड़ की बात करें तो उदय सिंह और राणा प्रताप और स्वयं अकबर ने ये युद्ध लड़ा था, 1568 की बात है। रणथंभौर सूरज सूरजन हारना ये 1569 की बात है। भगवान दास और ये आप देखेंगे अकबर, भगवान दास भी थे और अकबर ने मिलकर ये इस पर कब्जा किया था, ठीक है। और इस पर आप देखिए कि जो राणा प्रताप थे मेवाड़ के, इन्हें 1576 में मानसिंह एवं आसफ खान ने हराया था। कलिंजय रामचंद्र थे यहाँ के शासक, 1569 की बात है। मजनू खां काकसाह ने इन इस कलिंजर पर विजय प्राप्त की थी। मारवाड़ की बात करें राव चंद सेन 1570 की बात है, स्वेच्छा से अधीनता इन्होंने स्वीकार कर ली थी। जैसलमेर रावल हरि राय ये 1570 की बात है, इन्होंने भी स्वेच्छा से अपनी मर्जी से अधीनता स्वीकार कर ली थी। बीकानेर की कल्याणमन ये 1570 की बात है, स्वेच्छा से अधीनता स्वीकारी थी। गुजरात की बात करें तो मुजफ्फर खान ये तृतीय 1571 की बात है, सम्राट अकबर स्वयं इस युद्ध में भाग लिया थे और इन्होंने गुजरात पर कब्जा कर लिया था। बिहार व बंगाल की बात करें तो दाऊद खान यहाँ का शासक था, 1574 से 76 की बात है।
मुनीम खां खान खाना मुगल सेनापति था। और काबुल की बात करें तो हकीम मिर्जा पंद्रह सौ इक्यासी की बात है, मानसिंह और अकबर ने इसमें भाग लिया था काबुल पर कब्जा करने के लिए। कश्मीर यूसुफ याकूब खां पंद्रह सौ छिहत्तर की बात, भगवान दास और कासिम खां मुगल सेनापति थे। उड़ीसा निसार खां पंद्रह सौ बानवे की बात है, मानसिंह सेनापति थे। सिंध जानी बेग पंद्रह सौ तिरानवे की बात है, अब्दुल रहीम खान खाना सेनापति थे। बलूचिस्तान पन्नी अफगान पंद्रह सौ पंचानवे की बात है, मीर मासूम थे शासक। कंधार मुजफ्फर हुसैन पंद्रह सौ पंचानवे की बात है, साहिब बेग शासक थे। ठीक है, दक्षिण भारत में अगर हम लोग देखें तो खानदेश था, अली खां यहाँ का शासक था, पंद्रह सौ इक्यानवे की बात है, इसने स्वेच्छा से स्वीकार ली थी अधीनता। दौलताबाद चांद बीबी यहाँ की शासिका थी, पंद्रह सौ निन्यानवे की बात है। मुगल सेनापति थे मुराद अब्दुल रहीम खान खाना और अब्दुल फजल और अकबर। ठीक है, अहमदनगर की बात करें तो बहादुर शाह चांद बीबी यहाँ की शासक थी, सोलह सौ की बात है। ठीक है, असीरगढ़ मीरन बहादुर यहाँ के शासक थे और सोलह सौ दो की बात है। अकबर, यह अकबर का अंतिम अभियान था असीरगढ़ का, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर अकबर के कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी हैं, जैसे ये कार्य हो गए और किस साल किए गए थे, तो दास पिता का अंत कब किया था? पंद्रह सौ बासठ में। अकबर को हरम दल से मुक्ति पंद्रह सौ बासठ में, तीर्थ यात्रा पर कर समाप्त पंद्रह सौ तिरसठ, जजिया कर समाप्त पंद्रह सौ चौंसठ, फतेहपुर सीकरी की स्थापना और राजधानी का आगरा से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरण पंद्रह सौ इकहत्तर, इबादत खाने की स्थापना पंद्रह सौ पचहत्तर, इबादत खाने में सभी धर्मों के लोगों को प्रवेश की अनुमति पंद्रह सौ अठहत्तर में, मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उन्यासी में, दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बयासी में, इलाही संवत की शुरुआत पंद्रह सौ तिरासी में, राजधानी लाहौर स्थानांतरित पंद्रह सौ पचासी में। तो इन कामों को याद रखिए, क्रम से याद रखिएगा। ठीक है, फिर आप देखेंगे दसवंत और बसावन अकबर के दरबार के चित्रकार थे। ये क्वेश्चन याद रखिएगा, दसवंत और बसावन किसके दरबार के चित्रकार थे? अकबर के। अकबर के शासनकाल के प्रमुख गायक तानसेन हो गए, बाज बहादुर हो गए, बाबा रामदास हो गए, बीजू बाबरा थे, ये अकबर के शासनकाल के गायक थे। अकबर की शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता थी मनसबदारी प्रथा। ठीक है, अकबर के समकालीन प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती थे। अकबर की मृत्यु 16 अक्टूबर 1605 में होती है, इसे आगरा के निकट सिकंदरा में अपनाया गया था। स्थापत्य कला के क्षेत्र में अकबर की महत्वपूर्ण कृतियों की बात करें तो दिल्ली में हुमायूं का मकबरा इन्होंने ही बनवाया था, आगरा आगरा का लाल किला, फतेहपुर सीकरी में शाही महल, दीवान खास, पंचमहल, बुलंद दरवाजा, जोधाबाई का महल, इबादत खाना, इलाहाबाद का किला, लाहौर का किला, ये सभी अकबर के द्वारा बनवाए गए थे। अकबर के दरबार को सुशोभित करने वाले नौ रत्नों में अब्दुल फजल फैजी और तानसेन, बीरबल, टोडरमल, राजा मानसिंह, अब्दुल रहीम खान खाना, फकीर अजीउद्दीन, मुल्ला दो प्याजा, ये सभी नवरत्नों में शामिल थे।
अब्दुल फजल का बड़ा भाई फेजी अकबर के दरबार में राजकवि के पद पर आसीन था। अब्दुल फजल ने अकबरनामा ग्रंथ की रचना भी की थी। वह दीन इलाही धर्म का मुख्य पुरोहित भी था। संगीत सम्राट तानसेन का जन्म 1506 में ग्वालियर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और इनका असली नाम था रामतनु पांडे। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि तानसेन का असली नाम क्या था, रामतनु पांडे। इनकी प्रमुख कृतियों की बात करें तो मियाँ की टोड़ी, मियाँ का मल्हार, मियाँ का सारंग, दरबारी कन्हारा, ये सभी तानसेन की कृतियाँ हैं। कंठ कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि अकबर ने तानसेन को दी थी। तानसेन अकबर के दरबार में आने से पूर्व रीवा के राजा रामचंद्र के राजाश्रय में थे, तो ये भी याद रखिएगा। अकबर के काल में स्वामी हरिदास भी एक महान संगीतज्ञ थे। ये वृंदावन में रहकर भगवान की उपासना करते थे। एक मत के अनुसार हरिदास तानसेन के गुरु थे और जबकि कुछ विद्वान हरिदास एवं तानसेन दोनों को मानसिंह तोमर का शिष्य बताते हैं। यह भी प्रचलित है कि हरिदास का गाना सुनने के लिए अकबर को इनकी कुटिया पर जाना पड़ा था, क्योंकि इन्होंने अकबर के दरबार में जाने से मना कर दिया था। इनका कहना था कि केवल अपने भगवान के लिए ही गाते हैं, दरबार में से उनका कोई सरोकार नहीं है। ठीक है,
पानी पीते रहिए, भली बोतल गिरती रहे, क्या कर सकते हैं।
और अकबर में अगर आप देखें तो अकबर ने भगवान दास, आमेर के राजा भारमल के पुत्र थे, को अमीर उल उमरा की उपाधि भी दी थी। यूसुफ यूसुफ जाइयों के विद्रोह को दबाने के लिए दौरान बीरबल की हत्या हो गई थी। किसकी? बीरबल की। बीरबल और अकबर की कहानियां बहुत पढ़ी होंगी आप लोगों ने। 1602 में सलीम जहांगीर के निर्देश पर दक्षिण से आगरा की की ओर आ रहे अबुल फजल को रास्ते में ही वीर सिंह बुंदेला नामक सरदार ने मार गिराया था, हत्या कर दी थी। मुगल सम्राट अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना की थी। नकीब खां, अब्दुल कादिर बदाऊनी और शेख सुल्तान ने रामायण एवं महाभारत का फारसी अनुवाद किया था। महाभारत का नाम रज्मनामा योद्धों की पुस्तक रखा गया। पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद अबुल फजल ने किया था। अनु अनवर ए सदात नामक नाम से मौलाना हुसैन फैज ने यार दा यार ए दानिश नाम से किया था। हाजी इब्राहिम सरहदी ने अथर्ववेद का और मुल्ला साहेब मोहम्मद ने राजतरंगिणी का, अब्दुल खान खाना ने तुजुक ए बाबरी का और फैजी ने लीलावती का फारसी अनुवाद किया था। फैजी ने नल दमयंती सूरदास द्वारा रचित कथा का फारसी में अनुवाद कर उनका नाम सहेली रखा था। भागवत भागवत पुराण का अनुवाद फारसी में टोडरमल ने किया था। अब्दुल कादिर बदायूनी ने सिंहासन बत्तीसी का अनुवाद फारसी में किया था। ज्योतिष के प्रसिद्ध ग्रंथ तजक और तुजुक का फारसी में अनुवाद जहान ए जफर नाम से मोहम्मद खां गुजराती ने किया था। तो इन्हें भी याद रखिए अनुवादों को। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल भी कहते हैं। अकबर को किसको? अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहते हैं। अब क्यों कहते हैं आप लोग बताइएगा।
हिंदी का काफ़ी उपयोग किया गया। ठीक है, चलते हैं अब आगे चलते हैं हम लोग। अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय और नरहरि को महापात्र की उपाधि प्रदान की। बुलंद दरवाजा का निर्माण भी अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया था। चार बाग बनाने की परंपरा अकबर के समय में ही शुरू हुई और अकबर ने सीरी कलम की उपाधि अब क्या अब्दुस मद और को और जड़ी आप देखें अगर की उपाधि किसकी, चार बाग बनाने की परंपरा अशोक के समय शुरू होती है। अशोक के नहीं, अकबर के। अशोक तो बहुत पीछे पहुंच जाओगे। अकबर ने सीरी कलम की उपाधि अब्दुस मद को और जड़ी कलम की उपाधि मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को दी थी। मुगलों की राजकीय भाषा फारसी थी। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। मुगलों की राजकीय भाषी भाषा फारसी थी। अकबर नक्कारा नगाड़ा नामक वाद्य यंत्र बजाता था। फिर आप देखेंगे कि जहांगीर आता है, ये 1506 से लेकर 1627 तक शासन करता है। अकबर का उत्तराधिकारी, अकबर का उत्तराधिकारी सलीम हुआ। कौन? सलीम, जो 24 अक्टूबर 1506 को नो-, नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाही गाजी की उपाधि धारण कर गद्दी पर बैठा था। तो आप कह सकते हैं कि जहांगीर का बचपन का नाम सलीम था और जहांगीर का जन्म 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर में हुआ था। अकबर ने अपने पुत्र का नाम सलीम सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के नाम पर रखा था। जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए याद करते हैं। यह जंजीर सोने की बनी होती थी जो आगरा के किले के शाहबुर्ज ये के आप देखेंगे यमुना तट पर स्थित पत्थर के खंभे में लगवाई गई थी। जहांगीर द्वारा शुरू की गई तुजुक ए जहांगीरी नामक आत्मकथा को पूरा करने का श्रेय मोहम्मद बिंद खां को जाता है। जहांगीर के सबसे बड़े पुत्र खुसरो ने 1606 में अपने पिता के विरुद्ध ही विद्रोह कर दिया था। खुसरो और जहांगीर की सेना के बीच युद्ध जाल जलंधर के निकट बहरावल नामक में हुआ था। खुसरो को पकड़कर कैद में डाल दिया गया था। तो ये आप देखिए, आजकल आप लोग राजनीति में देखते हैं ना, पिता के विरुद्ध या भाइयों के विरुद्ध जो जंग छिड़ी रहती है, ये आप देखिए पहले भी छिड़ी रहती थी उत्तराधिकारी को लेकर। ठीक है, और खुसरो की सहायता देने के कारण जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु को अर्जुन देव को फांसी दे दी थी। खुसरो गुरु ने गोविंदवाल में मिला था। ठीक है, एक बात और याद रखिए, क्वेश्चन कई बार पूछ लिया कि अर्जुन देव को फांसी किसने दी थी?
तो याद रखिए जहांगीर ने अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर के विरुद्ध सफलता से खुश होकर जहांगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि दी थी। तो जो शाहजहां आप लोग नाम सुनते हैं ना, इसका बचपन का नाम खुर्रम था। 1622 में कंधार मुगलों के हाथ से निकल गया था, शाह अब्बास ने इस पर अधिकार कर लिया था। नूर जहां, ये भी काफी आता है। ईरान निवासी मिर्जा गायस बेग की पुत्री नूर जहां का वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था और पंद्रह सौ चौरानवे में नूर जहां का विवाह अल्लाह अली कुलीन बेग से हो गया और किससे हो गया? इनका नूर जहां का विवाह हो जाता है किससे? अली कुली बेग से। और जहांगीर ने एक शेर मारने के कारण अली कुली बेग को शेर अफगान की उपाधि दी थी। सोलह सौ छह, सोलह सौ सात में देखेंगे शेर अफगान की मृत्यु के बाद मेहरुन्निसा अकबर की विधवा सलीमा बेगम की सेवा में नियुक्त होती है। और सर्वप्रथम जहांगीर ने नौ रोज त्योहार के अवसर पर मेहरुन्निसा को देखा और उसके सौंदर्य पर मुग्ध मोह होकर जहांगीर ने मई सोलह सौ ग्यारह में उनसे विवाह कर लिया। विवाह के बाद आप देखेंगे जहांगीर ने उसे नूर महल व नूर जहां की उपाधि दी थी और नूर जहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के भी चलवाए थे। तो आप समझ सकते हैं कि पहले ही से इस तरह के मामले होते आए हैं। जहांगीर ने ग्यास बेग को शाही दीवान बनाया और इतमाद, क्या इतमाद, इतमाद उद दौला की उपाधि दी। जहांगीर के शासनकाल में ही ईरानियों को उच्च पद दिए जाते थे। ठीक है, लाडली बेगम शेर अफगान और मेहरुन्निसा की पुत्री थी, जिसकी शादी शाह जहांगीर के पुत्र शाहिर यार के साथ हुई थी। नूरजहां की मां असरत बेगम ने गुलाब से इत्र निकालने की विधि भी खोजी थी। तो उस समय भी आप देखिए, इन्हें जो भी कहिए खोज खोज करता कहिए। महाबत खान ने झेलम नदी के तट पर 1626 में जहांगीर और नूरजहां उसके भाई अशरफ खां को बंदी बना लिया था। जहांगीर के पांच पुत्र थे, खुसरो, परवेज, खुर्रम, शाहरयार और जहांदार। 28 अक्टूबर सोलह सौ सत्ताईस को भीमबार नामक स्थान पर जहांगीर की मृत्यु हो जाती है और उसे शाहदरा लाहौर में रावी नदी के किनारे दफनाया गया था। मुगल चित्रकला अपने चरमोत्कर्ष पर जहांगीर के शासनकाल में ही थी, तो ये भी याद रखिएगा। जहांगीर ने के दरबार में प्रमुख चित्रकारों की अगर आपसे बात की जाए तो याद रखिए इसमें आप आगा राजा, आगा राजा अबुल हसन, मोहम्मद नासिर, मोहम्मद मुराद, उस्ताद मंसूर, बिसन दास, मनोहर और, और आप देखेंगे गोवर्धन, फारूक बेग, दौलत, ये सभी आप देखेंगे बाबर के प्रमुख, माफ करिए जहांगीर के प्रमुख चित्रकार थे दरबार में। ठीक है, जहांगीर ने आगा, आगा रजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्र चित्रणशाला भी की स्थापना की थी। ठीक है, और यहाँ एक नोट भी ऐसे भी याद रखिए, हमजा नामा का विषय चित्रकला से ही है। ठीक है, उस्ताद मंजूर मंसूर और अबुल हसन को जहांगीर को जहांगीर ने क्रमशः नादिर अल उस और नारी नादिरोजिमा की उपाधि प्रदान की थी। इसे संस्कृत कवि जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि दी थी। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि कोई भी चित्र, चाहे वह किसी मृतक व्यक्ति या फिर जीवित व्यक्ति द्वारा बनाया गया हो, मैं देखते ही तुरंत बता सकता हूं कि यह किस चित्रकार की कृति है। या किसी भी चेहरे पर आंख किसी एक चित्रकार ने वो किसी और ने बनाई हो तो यह जान लेता हूं कि आंख किसने और वो किसने बनाई हुई है। तो आप देखिए चित्रकला में काफ़ी इंटरेस्ट रखते थे, इसी कारण जान लेते होंगे, और क्या है ना वरना। ठीक है। और जहांगीर के समय को चित्रकाल का स्वर्णकाल भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। इतमाद उद दौला का मकबरा आप देखेंगे 1626 में नूरजहां बेगम ने बनवाया था। मुगल कालीन वास्तुकला के अंतर्गत निर्मित यह प्रथम ऐसी इमारत थी जो पूर्ण रूप से बेदाग सफेद संगमरमर से बनवाई गई थी और सर्वप्रथम इसी इमारत में पित्रादूरा नामक जड़ाऊ काम भी किया गया था। अशोक की कौशाम्बी स्तंभ वर्तमान में प्रयाग पर समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति और जहांगीर का लेख उसमें उत्कीर्ण है। जहांगीर के मकबरा का निर्माण भी आप देखेंगे नूर जहां ने करवाया था। किसने? नूर जहां ने। जहांगीर के शासनकाल में कैप्टन हॉकिंस, प्रथम अंग्रेज sir Thomas Roe, William French और एडवर्ड टेरी जैसे यूरोपीय यात्री भी आए थे, तो इन्हें भी याद रखिएगा, ये सभी आपके जहांगीर के शासनकाल में आए थे। फिर आप देखेंगे शाहजहां का शासनकाल आता है और 1627 से सोलह तक इनका शासनकाल रहता है और जहांगीर के बाद सिंहासन पर शाहजहां बैठता है। जोधपुर के शासक मो, मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई की गर्भ से 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे को खुर्रम शाहजहां का जन्म होता है लाहौर में। 1612 में खुर्रम का विवाह आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से हो जाता है, जिसे शाहजहां ने मलिका ए जमानी की उपाधि दी थी। 7 जून 1631 में पेशव पीड़ा के कारण उसकी डेथ हो जाती है। तो आप समझ सकते हैं कि कहते हैं कि बहुत प्यार करते थे अपनी बेगम से। और 4 फरवरी 1628 को शाहजहां ने आगरा में अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण ए सानी की उपाधि प्राप्त कर सिंहासन पर बैठा था। शाहजहां ने आसफ खां को वजीर पद और महाबत खां को खान खाना की उपाधि दी थी। इसने नूरजहां को दो लाख रुपए प्रतिवर्ष की पेंशन देकर लाहौर जाने दिया और जहां 1645 में उनकी डेथ हो गई थी। और अपनी बेगम मुमताज महल की याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण आगरा में उसकी कब्र के ऊपर करवाया था। उस्ताद ईसा ने ताजमहल का रूप रेखा तैयार किया था। और आप समझ सकते हैं कि आजकल के आशिक भी अपनी जो भी फरमाइश बताते रहते हैं, ताजमहल के उदाहरण देते रहते हैं कि हम भी बनवा दें, तो उन आशिकों के लिए भी अब क्या बोल सकते हैं, वो कर सकते हैं। ताजमहल का निर्माण करने वाला मुख्य स्थापत्य कला उस्ताद अहमद लाहौरी था। इस नाम को भी याद रखिएगा। नाम हो गया शाहजहां का और इसमें कलाकृति और कलाकार थे कौन? उस्ताद अहमद लाहौरी। मयूर सिंहासन का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। उसका मुख्य कलाकार थे बेबादल खां। और बादशाह के सिंहासन के पीछे पित्रा दूरा के जड़ाऊ काम की एक श्रृंखला बनाई गई थी, जिसे पौराणिक यूनानी देवता आर्फियस को वीणा बजाते हुए चित्रित किया गया है। और शाहजहां के शासन काल को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहते हैं। किसके? शाहजहां के। तो ये भी याद रखना चाहिए आपको। और शाहजहां द्वारा बनाई गई प्रमुख इमारतें दिल्ली का लाल किला हो गया, दीवान आम हो गया, दीवान खास हो गया, दिल्ली का जामा मस्जिद हो गया, आगरा की मौसी मस्जिद मोती मस्जिद हो गई, ताजमहल हो गया, लाहौर का किला हो गया, शीश महल हो गया, लाहौर किला स्थित शीश महल है, ये सभी शाहजहां के द्वारा बनवाई गई थी। हुमायूं के मकबरा को ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। शाहजहां ने 1632 में अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था, अहमदनगर को, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। आप लोगों को ऐसी बातें तो याद रहती हैं, इसमें कोई शक नहीं होनी चाहिए। आगरा ने 1628 में अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली लाने के लिए यमुना नदी के दाहिने तट पर शाहजहानाबाद की नींव डाली थी। आगरे के जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने करवाई थी और शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार मोहम्मद फ़कीर और मीर हासिम थे और वह प्रमुख संस्कृत कवि बंसीधर मिश्र और हरिनारायण मिश्र थे। शाहजहां ने संगीत संगीतज्ञ लाल खां को गुण समंदर की उपाधि और संगीतज्ञ जगन्नाथ को, जो हिंदी के कवि थे, को महाकविराज की उपाधि से सम्मानित किया था। तो ये भी याद रखिएगा। शाहजहां के पुत्र में पुत्रों में दारा शिकोह सर्वाधिक विद्वान था और इसने भगवत गीता, योग योग वशिष्ठ, उपनिषद, रामायण का अनुवाद फारसी में करवाया था। इसने सरी अकबर महान रहस्य नामक से उपनिषदों का अनुवाद करवाया था। दारा शिकोह का कादरी सिलसिले के मुल्ला शाह बदख्शी का शिष्य था। शाहजहां ने दिल्ली में एक कॉलेज का निर्माण कराया था। दारुल बका नामक कॉलेज की मरम्मत भी इसने करवाई थी। सितंबर सोलह में शाहजहां के गंभीर रूप से बीमार पड़ने और मृत्यु के अफवाह फैलने के कारण उसके पुत्रों के बीच उत्तराधिकारी को लेकर युद्ध हो गया। उस समय सूजा बंगाल और मुराद गुजरात, औरंगजेब दक्कन में था। तो आप कहते हैं ना कि आप लोग भी तो उदाहरण देते रहते हैं कि पिता के जाने के बाद क्या हालत होती है साम्राज्य की, ठीक है। और 15 अप्रैल सोलह में दारा और औरंगजेब के बीच धर्मट का युद्ध होता है। इस युद्ध में दारा की पराजय हो जाती है, औरंगजेब जीत जाता है। फिर आप देखेंगे सामूगढ़ का युद्ध 29 मई सोलह को दारा और औरंगजेब के बीच होता है और इस युद्ध में भी आप देखेंगे दारा की हार हो जाती है। उत्तराधिकारी का अंतिम युद्ध देवराई की घाटी में मार्च उन्नीस सौ उनसठ में होता है। इस युद्ध में दारा को पराजित होने पर उसे इस्लाम धर्म की अवहेलना करने का अपराध अपराध में 30 अगस्त सोलह सौ उनसठ को हत्या कर दी जाती है इसकी। दारा शिकोह ने अपना निर्वासित जीवन अलवर राजस्थान के कंकवाड़ी जिले में बिताया था किले में, और इस किला का निर्माण जयसिंह द्वितीय ने करवाया था। साय बुलंद इकबाल के रूप में दारा सिंह को जाना जाता था, किंग ऑफ लॉफ्टी फॉर्चून। आठ जून सोलह सौ अंठावन को औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया और आगरा के किले में अपने कैदी जीवन के आठवें वर्ष बाईस जनवरी सोलह सौ सोलह सौ छियासठ में चौहत्तर वर्ष की अवस्था में इनकी डेथ हो जाती है। आप समझ सकते हैं उस समय भी पिताओं के साथ ऐसा होता था। आज भी कई जगह आप लोग ये सुनने को खबर आती रहती है। फिर आपका आता है औरंगजेब, सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात तक रहता है। औरंगजेब का जन्म 24 अक्टूबर 1618 में दोहाद गुजरात नामक स्थान पर हुआ था। औरंगजेब के बचपन का अधिकांश समय नूर जहां के पास बीता और 18 मई सोलह को फारस के राजघराने की दिलहरास बानो बेगम के साथ औरंगजेब का निकाह कर दिया गया था, विवाह कर दिया गया था। आगरा पर कब्जा कर जल्दबाजी में औरंगजेब ने अपना राज्याभिषेक अब्दुल मुजफ्फर मोहिउद्दीन मोहिउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर बादशाही खाजी गाजी की उपाधि से 31 जुलाई सोलह को करवाया गया था। देवराई के युद्ध में सफल होने के बाद आप देखेंगे 15 मई सोलह सौ उनसठ को औरंगजेब ने दिल्ली में प्रवेश किया और शाहजहां के शासन शानदार महल में 5 जून सोलह सौ उनसठ को दूसरी बार इन्होंने राज्याभिषेक करवाया था। औरंगजेब की अगर गुरु की बात करें तो मीर मोहम्मद हाकिम इनके गुरु थे। औरंगजेब सुन्नी धर्म को मानता था और उसे जिंदा पीर भी कहा जाता था। जयसिंह और शिवाजी के बीच पुरंदर की संधि आप देखेंगे ये 22 जून सोलह सौ पैंसठ को संपन्न हुई थी। ये पूछ लिया है कई बार कि पुरंदर की संधि किस किस के बीच हुई थी, जयसिंह के बाद और शिवाजी के बीच, और सोलह सौ पैंसठ में। मई सोलह सौ छियासठ को आगरा के किले के दीवान ए आम में औरंगजेब के समक्ष शिवाजी उपस्थित हुए थे। यहाँ शिवाजी के को कैद कर जयपुर भवन में रखा गया था। इस्लाम नहीं स्वीकार करने के कारण सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने सोलह सौ पचहत्तर में दिल्ली में करवा दी गई थी। तो आप समझ सकते हैं कितने महान गुरु थे, इन्होंने धर्म नहीं अपनाया, लेकिन आप देखिए अपनी मौत स्वीकार की, अपनी जान देना स्वीकारा। तो ये भी याद रखिएगा, गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने करवाई थी? औरंगजेब ने। औरंगजेब ने आप देखेंगे अगर सोलह सौ उन्यासी में जजिया कर को पुनः लागू किया था। औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण सोलह सौ उन्यासी में औरंगाबाद महाराष्ट्र में करवाया था। तो ये भी याद रखिए, बीबी का मकबरा किसने निर्माण करवाया था? औरंगजेब ने। सोलह सौ छियासी में बीजापुर और सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को औरंगजेब ने मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। मदन्ना और अकन्ना नामक ब्राह्मणों का संबंध गोलकुंडा के शासक अबुल हसन से था।
औरंगजेब के समय हुए जाट विद्रोह का नेतृत्व गोकुला और राजा राम ने किया था। 1670 में तिलपत की लड़ाई में जाट परास्त हुए थे। गोकुल को मौत के घाट उतार दिया और इसके बावजूद आप देखेंगे जाटों ने 1685 में राजा राम के नेतृत्व में पुनः विद्रोह कर दिया था। और इन जाटों ने सिकंदरा में स्थित अकबर के मकबरे को भी लूटा और भरतपुर राजवंश की नींव औरंगजेब के शासनकाल में जाट नेता और राजा राम के भतीजा चूरामन ने डाली थी। औरंगजेब के समय हिंदू मनसबदारों की संख्या लगभग आप देखेंगे तीन सौ सैंतीस थी, जो अन्य मुगल सम्राटों की तुलना में अधिक थी। औरंगजेब सर्वाधिक हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति करने वाला मुगल सम्राट था। ठीक है, औरंगजेब औरंगजेब का पुत्र अकबर ने दुर, दुर, दुर्गादास के बहकावे में आकर अपने पिता के खिलाफ ही विद्रोह छेड़ दिया था। ये अकबर याद रखिए दूसरे हैं। ठीक है, औरंगजेब ने कुरान को अपने शासन का आधार बनाया था। इसने सिक्के पर कलमा खुदवाना, नवरोज का त्यौहार मनाना, भांग की खेती करना, गाना बजाना, झरोखा दर्शन, तुलादान प्रथा। इस प्रथा में सम्राट को उसके जन्मदिन पर सोने, चांदी और अन्य वस्तुओं के तोलने की प्रथा थी। अभी भी तो आप देखते हैं नेताओं का तुलादान होता रहता है। हिंदू राजाओं के माथे पर अपने हाथ से तिलक लगाना, जैसे अकबर ने प्रारंभ किया था। सती प्रथा पर आदि पर इन सब पर प्रतिबंध लगा दिया था। वेश्याओं को शादी करने और इस देश छोड़ने छोड़ देने के आदेश के लिए और दरबार में होली, दिवाली आदि के त्यौहार मनाने पर बंद कर दिया था। इसलिए कहते हैं कि कट्टर मुस्लिम शासक था ये। ठीक है, औरंगजेब ने दरबार में संगीत पर पाबंदी लगा दी थी और सरकारी संगीतज्ञों को अवकाश दे दिया था। भारतीय शास्त्रीय संगीत में पर फारसी में सबसे अधिक पुस्तकें औरंगजेब के ही शासनकाल में लिखी है। औरंगजेब स्वयं बीड़ा बजाने में दक्ष था। औरंगजेब ने आप देखेंगे सोलह सौ पैंसठ में हिंदू मंदिरों को तोड़ने के आदेश दिया था। इसके शासनकाल में तोड़े गए प्रमुख मंदिरों में पाटन का सोमनाथ मंदिर हो गया, बनारस का विश्वनाथ मंदिर हो गया, वीर सिंह के देव द्वारा जहांगीर काल में मथुरा में निर्मित केशव देव राय मंदिर हो गया। औरंगजेब की मृत्यु आप देखेंगे 20 फरवरी 1707 में हो जाती है। इसे खुल खुलदाबाग जो आप देखेंगे रोजा कहलाता है में दफनाया गया था। औरंगजेब के समय सूबों की संख्या 20 हुआ करती थी। औरंगजेब दारुल हर्ब काफिरों का आदेश को दारुल इस्लाम इस्लाम का देश में परिवर्तित करने का अपना महत्वपूर्ण लक्ष्य मानता था। औरंगजेब के शासनकाल में मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे और फ्रांसीसी यात्री फ्रा फ्रानकोइस बर्नियर औरंगजेब के चिकित्सक थे, तो ये भी याद रखिएगा। अब बात कर लेते हैं हम लोग मुगल शासन व्यवस्था के बारे में। मंत्रिपरिषद को विजारत विजारत कहा जाता था। मुगल शासन मुगलों के समय मंत्रिपरिषद को विजारत कहते थे। बाबर के शासनकाल में वजीर पद काफी महत्वपूर्ण भी था और सम्राट के बाद शासन के कार्यों को संचालित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी वकील हुआ करता था और जिसके कर्तव्यों को अकबर ने दीवान, मीर बख्शी, सद उद सद व मीर समन में विभाजित कर दिया था। औरंगजेब के समय में हसन खान ने सर्वाधिक इकतीस वर्षों तक दीवान के पद पर काम किया था।
मीर बख्शी द्वारा सरखत नाम के पद पर हस्ताक्षर के बाद ही सेना को हर महीने वेतन मिल पाता था। जब कभी सदर न्याय विभाग के प्रमुख कार्य करता था तब उसे काजी कहा जाता था। तो इन नामों को भी याद रख सकते हैं आप लोग। आगे चलते हैं हम लोग, चलें कि ना चलें, चलना तो पड़ेगा, रुक के क्या करूँगे ना। और लगानहीन भूमि मदद ए मास का निरीक्षण सदर करता था। मास सम्राट के घरेलू विभागों का प्रधान मीर समा कहलाता था। सूचना और गुप्तचर विभाग का प्रधान दरोगा ये डाक चौकीदार, क्या चौकीदार के चौकीदार, दरोगा ए डाक चौकी कहते थे, कहलाता था, ठीक है। और शरीयत के प्रतिकूल कार्य करने वालों को रोकना और आम जनता के दुष्चरित्रता से बचाने के कार्य मुहतसिब नामक अधिकारी करता था। प्रशासन की दृष्टि से मुगल साम्राज्य का बंटवारा सूबों में, सूबों का सरकार में और सरकार का परगना में या महाल में। महाल का आप देखेंगे, महाल का किसमें, दस, महाल का जिला में या दस्तूर में और दस्तूर का ग्राम में बटा हुआ था। इस तरह से प्रशासनिक इकाई बटी हुई थी। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी, जिसे मावदा या फिर आप देखेंगे इसे आप लोग दी ही कहते थे। क्या कहते थे? दी। और मावदा के अंतर्गत छोटी छोटी बस्तियों को नागला कहते थे। क्या? नागला। मुगल काल के प्रमुख अधिकारियों और उनके कार्यों की बात करें तो यहाँ देख लीजिए, पद हो गए, एक अधिकारी हो गए, इनके कार्य क्या थे। सूबेदार की बात करें तो इनका काम था प्रांतों में शांति स्थापित करना, प्रांत कार्यकारिणी का प्रधान होता था। दीवान की बात करें तो प्रांतीय राजस्व का प्रधान सीधे शाही दीवान के प्रति जवाबदेह होता था। बख्शी ये प्रांतीय सैन्य प्रधान था। फौजदार ये जिले का प्रधान फौजी अधिकारी था। अमिल या अमल गुजार ये जिले का प्रमुख राजस्व अधिकारी हुआ करता था। कोतवाल ये नगर प्रधान था। सिकदार ये परगना का प्रमुख अधिकारी था। आमिल ग्राम के कृषकों के से प्रत्यक्ष संबंध बनाना और लगान निर्धारित करना इसका काम होता था। शाहजहां के शासनकाल में आप देखेंगे सरकार और परगना के मध्य आप देखना चाहिए चकला नामक एक नई इकाई की स्थापना की गई थी, ठीक है। और भूमि के विभाजन के आधार पर मुगल साम्राज्य की समस्त भूमि तीन वर्गों में विभाजित थी। खालसा भूमि प्रत्यक्ष रूप से बादशाह के नियंत्रण में होती थी। जागीर भूमि तनख्वाह के बदले दी जाने वाली भूमि थी। सयूर गल या फिर ऐसे मदद मास अनुदान में दी जाने वाली लगानहीन भूमि थी और इसे मिल्क भी कहते थे। शेरशाह द्वारा भूराजस्व हेतु अपनाई जाने वाली पद्धति राई का उपयोग अकबर ने भी किया था, ठीक है। और अकबर के द्वारा करोड़ी नामक अधिकारी की नियुक्ति की गई थी पंद्रह सौ तिहत्तर में की गई थी और इसे अपने क्षेत्र में एक करोड़ दाम वसूलने करने का काम होता था। पंद्रह सौ अस्सी में आप देखेंगे अकबर ने दहसाला नाम की नवीन कर प्रणाली प्रारंभ की थी। इस व्यवस्था को टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता था। इस व्यवस्था के अंतर्गत भूमि को चार भागों में विभाजित किया गया, ठीक है।
पोजल, इससे आप पोजल, इससे में नियमित रूप से खेती होती थी, वर्ष में दो बार फसल, ठीक है। परती की बात करें तो इसे भूमि पर एक या दो वर्ष के अंतराल पर खेती की जाती थी। चाचर, इस पर तीन से चार वर्ष के अंतराल में खेती की जाती थी। बंजर या खेती योग्य भूमि नहीं थी, इस पर लगान भी नहीं वसूला जाता था, ठीक है। पंद्रह सौ सत्तर इकहत्तर में टोडरमल ने खालसा भूमि पर भू राजस्व की नवीन प्रणाली जब्त जब्ती प्रारंभ की थी। इसने कर निर्धारण की दो श्रेणियां निर्धारित की थी, एक तो एक को तख्सीस कहते थे, दूसरे को तहसील कहते थे। औरंगजेब ने अपने शासनकाल में नस्क प्रणाली को अपनाया था और भू राजस्व की राशि को उपज का आधा कर दिया था। मुगल काल में कृषक तीन वर्गों में विभाजित थे। खुद काश्त, एक किसान उसी गांव की भूमि पर खेती करते थे जहां के वे निवासी थे। खुद काश्त में एक किसान उसी गांव की भूमि पर खेती करते थे जहां के निवासी हुआ करते थे। कौन होते थे? निवासी हुआ करते थे। निवासी आप लोग जानते हो या नहीं जानते हो? और नहीं जानते हो तो अच्छी बात, ना जानो, जानना चाहिए वैसे तो मुझे लगता है कि, कि नहीं जानना चाहिए। फिर देखेंगे आप लोग पाही कास्त, ये क्या होते थे? ये दूसरे गांव जाकर कृषि कार्य करते थे। मुजारियन, एक खुद कास्त कृषकों से भूमि किराए पर लेकर कृषि कार्य करते थे। मुगल काल में रुपये की सर्वाधिक ढलाई औरंगजेब ने के समय हुई। आना सिक्के का प्रचलन शाहजहां ने करवाया था, ठीक है। जहांगीर ने अपने समय में में सिक्कों पर अपनी आकृति बनवाई और साथ ही उस पर अपना और नूरजहां का नाम का नाम भी अंकित करवाया था, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है, बता याद रखोगे, ठीक है। और मुगलकालीन लगान वसूल करने वाली व्यवस्थाओं की बात करें तो गल्ला बख्शी, इसमें फसल का कुछ भाग सरकार द्वारा लिया जाता था। नसक, इसमें बड़ी खड़ी फसल के आधार पर लगान का अनुमान लगाकर फसल काटने पर उसे ले लिया जाता था। यह व्यवस्था बंगाल में थी। जब्ती, इसमें बोई गई फसल के आधार पर लगान का निश्चित निश्चय किया जाता था जो नगद लिया जाता था, ठीक है। सबसे बड़ा सिक्का संसब सोना का था। स्वर्ण का सबसे प्रचलित सिक्का इलाही था। मुगलकालीन अर्थव्यवस्था का आधार चांदी का रुपया था। लेन देन के लिए तांबे का दाम का प्रयोग होता था। एक रुपये में आप देखेंगे चालीस दाम होते थे। मुगल सेना चार भागों में विभक्ति, पैदल सेना, घुड़सवार सेना, तोपखाना सेना और हाथी सेना। मुगलकालीन सैन्य व्यवस्था पूर्णतः मनसादारी प्रथा पर आधारित थी। इसे अकबर ने प्रारंभ करवाया था। मनसादारी प्रथा अकबर ने प्रारंभ की थी। और आप देखेंगे 100 से 500 तक मनसब प्राप्त करने वाले को मनसबदार कहते थे। 500 से 2500 तक मनसब प्राप्त करने वाले को उमरा कहते थे। 2500 से ऊपर तक का मनसब प्राप्त करने वाले को अमीर आजम कहलाता था।
जात से व्यक्ति के वेतन और प्रतिष्ठा का ज्ञान होता था। सवार पद से घुड़सवार दस्तों की संख्या का ज्ञान होता था। याद रखिए, जात से मतलब वो जाति बात नहीं कर रहा, ठीक है, यहाँ मनसब की बात हो रही है, ठीक है, उमरा की बात हो रही है, अमीन अमीर आजम की बात हो रही है। अकबर के शासनकाल में 29 ऐसे मनसबदार थे जो 5000 जात की पदवी के थे। औरंगजेब के शासनकाल तक ऐसे मनसबदारों की संख्या उन्यासी थी। और जहांगीर के सावा के ने सवार पद में दो अश्वा और सिंह अश्वा की व्यवस्था की थी। सर्वप्रथम यह पद महावत खां को दिया गया था। और मनसबदारों के अलावा खुद मुगल शाहजहां भी फुटकर घुड़सवार रखते थे, जिन्हें अहीदी कहा जाता था। अहीदियों को आप देखेंगे कि भद्द घुड़सवार कहा जाता था। उनके वेतन दूसरे घुड़सवारों से काफ़ी ज़्यादा होते थे। ये बहुत ही विश्वस्त सैन्य दल के साथ सदस्य होते थे। उनकी भर्ती स्वयं शाहजहां किया करते थे और उनकी हाजिरी लेने के लिए अलग अधिकारी होते थे। अहदी पांच पांच घोड़ी भी रखते थे, लेकिन कुछ ऐसे अहदी भी थे जिसमें जिनमें से दो एक ही घोड़ी में हिस्सेदारी करते थे। अहिदियों के कर्तव्य बहुमुखी होते थे। शाही कार्यालय के अधिकतर मुंशी, दरबार के चित्रकार और शाही कारखानों के फॉरमैन इसी सैन्य दल से चुने जाते थे। तो ये कहानी होगी आपकी मुगलों की। किनकी? मुगलों की। अब हम लोग बात करते हैं मराठों के बारे में। तो मराठा साम्राज्य के अगर संस्थापक की बात की जाए तो आप लोग याद रखिए कि शिवाजी ने इसकी संस्थापक कौन थे? शिवाजी थे। और शिवाजी शिवाजी का जन्म की अगर बात करें तो 6 अप्रैल 1627 में शिवनेर दुर्ग जुन्नार के समीप में हुआ था इनका जन्म, ठीक है। और शिवाजी के पिताजी की बात करें तो शाहजी भोसले और माताजी का नाम था जीजाबाई, इनकी माता का नाम था। शाहजी भोसले की दूसरी पत्नी का नाम तुकाजी बाई मोहिती था। और शिवाजी के गुरु की बात करें तो कौंडदेव इनके गुरु का नाम था। ये आप लोग पॉइंट याद रख सकते हैं। और कुछ देखिए इनकी डेट जन्म तिथि को लेकर कई बार विवाद बना रहता है। कोई आप देखिए तो इसमें शिवाजी की जन्म तारीख 19 फरवरी 1630 भी बताता है, तो ये भी याद रख सकते हैं आप लोग। और मुझे लगता है कि याद रखना भी चाहिए, क्या करना चाहिए, रख भी ना भी चाहिए। आध्यात्मिक क्षेत्र में शिवाजी के आचरण पर गुरु रामदास का काफी प्रभाव पड़ा। शिवाजी का विवाह हो जाता है साईबाई निम्बालकर, कब हुआ था? 1640 की बात है। शाहजी ने शिवाजी को पूना की जागीर प्रदान कर स्वयं बीजापुर रियासत में नौकरी कर ली और अपने सैन्य अभियान के अंतर्गत 1644 में शिवाजी ने सर्वप्रथम बीजापुर के तोरण नामक पहाड़ी किले पर अधिकार किया था। एक कई बार पूछ लेता है कि सबसे पहले शिवाजी ने कौन सा किला जीता था, तो तोरण का किला, ठीक है, पहाड़ी पर जो किला था।
सोलह सौ छप्पन में आप देखेंगे शिवाजी ने रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया और शिवाजी के राजा की उपाधि औरंगजेब ने दी थी। शिवाजी को राजा की उपाधि किसने दी थी? औरंगजेब ने। और बीजापी बीजापुर के सुल्तान ने अपने योग्य सेनापति अफजल खां को सितंबर सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को पराजित करने पराजित करने के लिए भेजा और शिवाजी ने 10 नवंबर सोलह सौ उनसठ को अफजल खां की हत्या कर दी थी। और शिवाजी ने सूरत पर आप देखेंगे सोलह सौ चौंसठ और सोलह सौ सत्तर में सूरत को लूटा था, ठीक है। और पुरंदर की संधि की बात करें तो सोलह सौ पैंसठ में महाराजा जयसिंह और शिवाजी के बीच हुई थी पुरंदर की संधि। सोलह सौ बहत्तर में शिवाजी ने पन्हाला दुर्ग को बीजापुर से छीना था और छः पाँच जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी को शिवाजी ने रायगढ़ में बनारसी काशी के प्रसिद्ध विद्वान श्री गंगा भट्ट द्वारा अपना राज्याभिषेक करवाया था। और मूल रूप से गंगा भट्ट महाराष्ट्र का एक सम्मानित ब्राह्मण था जो लंबे समय से वाराणसी में रह रहा था। आप लोगों से क्वेश्चंस पूछता हूँ सामान्य जानकारी के लिए, पाँच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? बहुत ही साधारण क्वेश्चन है, देखिए कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, इसका पूछ लिया है आपसे, ठीक है। और शिवाजी को औरंगजेब ने मई सोलह सौ छियासठ में जयपुर भवन में कैद कर लिया था, जहां से सोलह अगस्त सोलह सोलह सौ छियासठ में वहां से भाग निकले थे। मात्र तिरपन वर्ष की आयु में तीन अप्रैल सोलह सौ अस्सी में शिवाजी की डेथ हो जाती है। और शिवाजी के मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान कहा जाता था। क्या? अष्टप्रधान। अष्टप्रधान में आप देखेंगे पेशवा पद सर्वाधिक महत्वपूर्ण और सम्मान का होता था। शिवाजी ने दरबार में मराठी मराठी को भाषा के रूप में प्रयोग किया था। और शिवाजी की सेना तीन महत्वपूर्ण भागों में विभक्त थी। पागा सेना नियमित घुड़सवार सैनिक होते थे। सिलहकार आप देखेंगे सिलहदार, इसमें अस्थायी घुड़सवार सैनिक होते थे। पैदल पैदल सेना होती थी। शिवाजी को तोपें अंग्रेजों ने प्रदान की थी। किन्होंने? अंग्रेजों ने। और महाराष्ट्र के प्रमुख संतों की यहाँ देख लीजिए आप लोग, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते रहे हैं। ज्ञानदेव या फिर ज्ञानेश्वर, ये रहते हैं सोलह सौ बारह सौ पचहत्तर से बारह सौ छियानवे तक इनका समय रहता है। महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के जनक माने जाते हैं। मराठी भाषा और साहित्य के संस्थापक माने जाते हैं। भगवत गीता पर भावार्थ दीपिका नामक बेहद टीका लिखा था इन्होंने, जिसे सामान्य रूप से ज्ञानेश्वरी का नाम दिया गया था। फिर नामदेव की बात करें तो बारह सौ सत्तर से तेरह सौ पचास तक इनका जीवन काल रहता है, जीवन रहता है और इनके आराध्य देव पंढरपुर के विठोबा या विट्ठल विष्णु के रूप थे। विठोबा या विट्ठल की उपासना को वरकरी संप्रदाय का नाम दिया से जाना जाता है, जिसकी स्थापना नामदेव ने की थी। और इनमें कुछ पद गुरु ग्रंथ साहिब में भी संकलित हैं। फिर आप देखेंगे एकनाथ भी आप लोगों ने नाम सुना होगा, पंद्रह सौ तैंतीस से पंद्रह सौ निन्यानवे तक इन्होंने रामायण पर भावार्थ रामायण नामक टीका लिखा था। तुकाराम पंद्रह सौ अंठानवे से सोलह सौ पचास, और इन्होंने भक्तिपरक कविताएं लिखी थी जिन्हें अभंग कहा जाता है। ये अभंग भक्तिपरक काव्य के ज्योतिपुंज हैं। रामदास का भी नाम सुनते हैं सोलह सौ आठ से सोलह सौ इक्यासी के बीच। महाराष्ट्र के अंतिम महान संत कवि थे। दसबोध उनकी रचनाओं और उपदेशों का संकलन है, तो इन्हें भी याद रखिएगा। और मराठा राज्य के अंतर्गत दो प्रकार के क्षेत्र होते थे।
अब आप कहेंगे कि कौन कौन से क्षेत्र होते थे, तो इसमें आप देखेंगे एक तो स्वराज, जो क्षेत्र प्रत्यक्ष मराठों के नियंत्रण में था उन्हें स्वराज क्षेत्र कहते थे। और एक आप देखेंगे मुगदई, क्या एक होता था आपका मुगदई, मुक्तई मुल्क ए कदीम, यह वह क्षेत्र था जिसमें भी चौथ और सरदेशमुखी वसूल किया करते थे, ठीक है। और तो ये भी याद रखिएगा। अगर चौथ और सरदेशमुखी की बात करें तो स्वराज से नहीं लिए जाते थे, बल्कि उन जगहों से लिए जाते थे जहां मुगल या दक्कनी राजाओं का शासन था। चौथ भू राजस्व का एक चौथाई था जो मराठों के उस क्षेत्र पर आक्रमण नहीं करने के लिए जा, दिया जाता था। और सरदेशमुखी बारह दस परसेंट का अतिरिक्त अधिभार था जो उस क्षेत्र से लिया जाता था जो मुगलों के अधीन या फिर था पर मराठा उस पर दावा करते थे, ठीक है। और सरजामी प्रथा का संबंध मराठा भू राजस्व प्रथा से रहा है, तो ये भी याद रखिएगा। अष्टप्रधान भी काफी चर्चा में रहता है, तो इसमें पेशवा प्रधानमंत्री राज्य का प्रशासन और अर्थव्यवस्था की देखरेख करता था। सरी ए नौबत सेनापति था, सैन्य प्रधान। अमात राजस्व मंत्री था, आय व्यय का लेखा जोखा रखता था। वाक यानवीस ये सूचना गुप्तचर और सीधे विग्रह के विभागों का अध्यक्ष था। चिटनिस ये राजकीय पत्रों को पढ़कर उसकी भाषा शैली को देखता था। सुमंत विदेश मंत्री तो, और पंडितराव ये धार्मिक कार्यों के लिए तिथि का निर्धारण करता था। न्यायाधीश न्याय विभाग का प्रधान हुआ करता था, ठीक है। और शिवाजी की कर व्यवस्था मलिक अंबर की कर व्यवस्था पर आधारित थी। और शिवाजी ने रस्सी द्वारा माप की व्यवस्था के स्थान पर काठी और मानक छड़ी के प्रयोग को आरंभ किया था। और शिवाजी ने आप देखेंगे सोलह सौ उन्यासी में सोलह सौ उन्यासी में अन्नाजी दत्तरो द्वारा व्यापक भूमि सर्वेक्षण करवाया था। शिवाजी के समय कुल कुल उपज का तैंतीस परसेंट भाग राजस्व के रूप में वसूला जाता था, जो बढ़कर चालीस परसेंट हो गया था। शिवाजी ने मुगल व्यापारी केंद्र सूरत को दो बार सोलह सौ चौंसठ में सोलह सौ सत्तर में लूटा था। अगर शिवाजी के उत्तराधिकारों की उत्तराधिकारी की बात हो तो शिवाजी शिवाजी का उत्तराधिकारी हुआ संभाजी। और संभाजी ने उज्जैन के हिंदी संस्कृत के प्रगाढ़ विद्वान कवि कलश को अपना सलाहकार नियुक्त किया था। मार्च सोलह सौ नवासी को मुगल सेनापति मकरब खान ने संगमेश्वर में छिपे हुए संभाजी और कवि कलश को गिरफ्तार कर लिया और उनकी हत्या कर दी थी। संभाजी के बाद आप देखिए सोलह सौ नवासी में राजाराम को नए छत्रपति के रूप में राज्याभिषेक किया गया और राजाराम ने अपनी दूसरी राजधानी सतारा को बनाया था। शिवाजी के किले किले की सुरक्षा के लिए नियुक्त अधिकारी की बात करें तो हवलदार किले की आंतरिक व्यवस्था की देखरेख करता था। सरे नौबत एक किले की सेना का नेतृत्व करता था। सवनीस एक किले की अर्थव्यवस्था और पत्र व्यवहार और भंडार की देखरेख करता था।
राजाराम मुगलों के से संघर्ष करता हुआ आप देखेंगे 2 मार्च सत्रह सौ सन सत्रह सौ में मारा मारे गए थे। राजाराम की मृत्यु के बाद उनकी विधवा पत्नी ताराबाई अपने चार वर्षीय पुत्र शिवाजी द्वितीय का राज्याभिषेक करवाकर मराठा साम्राज्य की वास्तविक संरक्षा बन गई थी। फिर आप देखेंगे 1707 में औरंगजेब की मृत्यु के बाद संभाजी के पुत्र साहूजी जो औरंगजेब के कब्जे में थे, भोपाल के निकट मुगल शिविर से वापस महाराष्ट्र आए थे। साहूजी और ताराबाई के बीच आप देखेंगे 1707 में खेड़ा का युद्ध हुआ था, जिसमें साहूजी विजयी हुए थे। ये जरूर याद रखिएगा आप लोग, साहूजी और ताराजी ताराबाई के बीच युद्ध हुआ था खेड़ा का, ये 1707 की बात है। साहूजी ने 12 जनवरी 1708 में को सतारा में अपना राज्याभिषेक करवाया। साहू के साहू जी के साहू के नेतृत्व में नवीन मराठा साम्राज्य के प्रवर्तक पेशवा लोग थे, जो साहू के पितरक प्रधानमंत्री थे। पेशवा पर पहले पेशवा के साथ वंशानुगत हो, हो गया था। पेशवा पुणे में रहा करते थे, ठीक है, तो इन्हें भी याद रखिएगा। आगे बात करें अगर हम लोग तो ये आप देखेंगे तेरह सौ तेरह सौ सत्रह सौ तेरह में साहू ने बालाजी विश्वनाथ को पेशवा बनाया और इनकी मृत्यु 1720 में हो जाती है। इसके बाद आप देखेंगे पेशवा बाजीराव प्रथम हुए। पेशवा बाजीराव प्रथम ने मुगल साम्राज्य की कमजोर हो रही स्थिति का फायदा उठाने के लिए साहू को उत्साहित करते हुए कहा कि आओ हम इस पुराने वृक्ष को खो खोखले तने पर प्रहार करें, शाखाएं तो स्वयं गिर जाएंगी। हमारे प्रयत्नों से मराठा पताका कृष्णा नदी से अटक अटक तक फहराने लगेगी। उत्तर में साहू ने कहा कि निश्चित रूप से ही आप इसे हिमालय के पहाड़ पार गाड़ देंगे, निसंदेह आप योग्य पिता के योग्य पुत्र हैं। तो ये भी रहता है। फाल पालखेड़ा का युद्ध 7 मार्च और 1728 में बाजीराव प्रथम और निजामुल मुल्क के बीच होता है। इसमें निजाम की हार होती है और निजाम के साथी मुंगी सेवागांव साथ मुंगी मुंगी सेवागांव सेवागांव की संधि हुई। तो इन्हें भी संधि को भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा बाजीराव प्रथम था, जिसने 29 मार्च 1737 में दिल्ली पर धावा बोला था। उस समय मुगल बादशाह मोहम्मद शाह दिल्ली छोड़ने के लिए तैयार हो गया था। बाजीराव प्रथम मस्तानी नामक महिला से संबंध होने के कारण चर्चित रहा। आप सभी जानते हैं बाजीराव मस्तानी की कहानी। 1740 में बाजीराव प्रथम की मृत्यु हो जाती है और बाजीराव प्रथम की मृत्यु के बाद आप देखेंगे बालीजा बालाजी बाजीराव 1740 में पेशवा बनते हैं। 1750 में आप देखेंगे संगोला संधि के बाद पेशवा के हाथों में सारे अधिकार सुरक्षित हो जाते हैं। ये अंग्रेज अंग्रेजों मराठा संघर्ष के अंतर्गत होने वाली प्रमुख संधियां हैं। ये सूरत की संधि आप देखिए कि ये 1775 की बात है। पुरंदर की संधि 1776 की बात है। ये आप देखेंगे बड़गांव की संधि सत्रह की बात है। सालाबाई की संधि सत्रह की बात है। बसीन की संधि 1802 की, देवगांव की 1803 की, सुरजी अर्जुन गांव की 1803। और इसमें आप देखें तो अगर राजापुर घाट की संधि, कहाँ की? राजापुर घाट की संधि राजापुर घाट की संधि ये सोलह सौ अठारह सौ चार की बात है। नागपुर की संधि, ये नागपुर की संधि की अगर हम लोग बात करें तो 1816 की बात है। ग्वालियर की संधि 1817 की बात है। पूना की संधि 1817 की बात है। मंदसौर की संधि 1818 की बात है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि इसमें 1750 में आपको बचा संगोला संधि के बाद पेशवा के हाथ में सारे अधिकार सुरक्षित हो गए। बालीजा बालाजी बाजीराव को नाना साहब के नाम से भी आप लोग जानते हैं। झलकी की संधि हैदराबाद के निजाम और बालाजी बाजीराव के बीच हुई थी। किसकी? झलकी की। और बाजीराव बालाजी बाजीराव के समय ही पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था, ये चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में, जिसमें मराठों की हार हो गई थी। और इसमें आप देखिए कि इस मराठों की हार में क्या हुआ था, और इस हार इस हार को नहीं सह पाने के कारण बालाजी की मृत्यु सत्रह सौ इकसठ में हो जाती है। माधव नारायण प्रथम सत्रह सौ इकसठ में पेशवा बनते हैं। इसने मराठा की खोई हुई प्रतिष्ठा को पुनः प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। माधव राव ने ईस्ट इंडिया कंपनी की पेंशन पर रहे मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को पुनः दिल्ली की गद्दी पर बैठाता है और मुगल बादशाह अब मराठों की का पेंशन भोगी बन जाता है। पेशवा नारायण राव ये सत्रह सौ बयासी सत्रह सौ बहत्तर तिहत्तर की हत्या उसके चाचा रघुनाथ राव द्वारा कर दी जाती है। पेशवा माधव राव द्वितीय नारायण द्वितीय की अल्पायु के कारण मराठा राज्य की देखरेख बारह भाई सभा नाम की बारह सदस्यों की एक परिषद ने करती है। इस परिषद दो महत्वपूर्ण सदस्य थे, एक तो आप देखेंगे इसमें महा महादजी सिंधिया और दूसरे थे नाना फडणवीस, ठीक है। और नाना फडणवीस का मूल नाम क्या था? मूल नाम था इनका बालाजी जनार्दन भानु, बालाजी जनार्दन भानु, ठीक है। अंग्रेज अंग्रेज जेम्स ग्रांट डफ ने इन्हें मराठा का मैकियावेली भी कहा है। अंतिम पेशवा राघोबा का पुत्र बाजीराव सेकंड होता है, जो अंग्रेजों से सहायता सहायता से पेशवा बनता है। मराठों के पतन में सर्वाधिक योगदान इसी का था। यह सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम मराठा सरदार था, तो ये भी याद रखिएगा। और सत्रह सौ छिहत्तर में आप देखें कि पुरंदर की संधि हुई, इसके तहत कंपनी ने रघुरात रघुनाथ राव का समर, के समर्थन को वापस ले लिया था। फिर आप देखेंगे प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध होता है, प्रथम युद्ध होता है सत्रह सौ बयासी में सालवाई संधि के साथ ये खत्म होता है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे द्वितीय युद्ध होता है आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ तीन पाँच में के बीच में, इसमें भोंसले नागपुर ने अंग्रेजों को चुनौती दी। इसके फलस्वरूप आप देखेंगे सात सितंबर अठारह सौ तीन को ये देवगांव की संधि के साथ समाप्त होता है। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध ये अठारह सौ सत्रह उन्नीस के बीच होता है। इस युद्ध के बाद मराठा और पेशवा के वंशानुगत पद को समाप्त कर दिया जाता है। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने कोरेगांव एवं अष्टी के युद्ध में हारने के बाद फरवरी अठारह सौ अठारह अठारह में मेलकम के सम्मुख आत्मसमर्पण कर दिया था और अंग्रेजों ने पेशवा के पद को समाप्त कर बाजीराव द्वितीय को पुणे से हटाकर कानपुर के निकट बिठूर में पेंशन पर जीने के लिए भेज दिया था, जहां अठारह सौ तिरपन में इनकी डेथ हो जाती है। तो ये रहा है आपका क्या मध्यकालीन भारत का इतिहास।
और अब आगे हम लोग जैसे ही आप लोग एंजॉय करते रहिए, आप लोग पढ़ते रहिए, और जो कमी रह गई हो, कुछ आपके अगर सुझाव हो, सलाह हो तो वो भी बताइए नीचे, उस पर भी विचार किया जाएगा। और हम लोग आधुनिक भारत की बात करेंगे और आधुनिक भारत में हम लोग देखेंगे क्या-क्या देखेंगे। इसका शुरू करेंगे आपका कहाँ से, उत्तरकालीन मुगल सम्राट से, और पूरा लास्ट तक कवर करेंगे, पूरा भारत का इतिहास खत्म हो जाएगा। ठीक है, पढ़ते रहिए आप लोग अच्छे से।